Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर। कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. मैं भी बहुत बढ़िया हूँ और बहुत मज़े में हूँ। और इतनी अच्छी बात के साथ चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा 6th chapter of snapshots book, जो कि है the Ghat of the only world by Amitav Ghosh. अब ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं ये अमिताभ घोष की नहीं है, ये है आगा शाहिद अली की पिक्चर। और इससे पहले मैं आपको चैप्टर का ओवरव्यू दूं, मैं आपको चैप्टर का टाइटल एक्सप्लेन करती हूँ। घाट। अब घाट का मतलब क्या होता है? That means the bank of the river. जो नदी का तट होता है, जो नदी का किनारा होता है, उसे हम कहते हैं घाट। यानी जहाँ पे नदी एंड हो जाती है और जहाँ से मेन लैंड हमारा ज़मीन स्टार्ट हो जाती है, उसे हम कहते हैं घाट। तो the Ghat of the only world का मतलब यहाँ पर ये है कि इस दुनिया में हर इंसान को घाट तक पहुँचना है, यानी अपनी पूरी ज़िंदगी जीकर अपनी डेथ को फेस करना है। तो जो डेथ है यानी कि आपकी नदी का घाट से उसको कंपेयर किया गया है कि आप घाट पे पहुंच गए, यानी कि अब आपकी जर्नी यहाँ पे ख़त्म, आपने पूरी ट्रैवलिंग कर ली है। और ये जो है ये एक पोम है जो लिखी गई है एक पोएट द्वारा। और कौन से पोएट? आगा शाहिद अली। अब ओवरव्यू समझते हैं और इंट्रोडक्शन देती हूँ मैं आपको चैप्टर का। इस चैप्टर में दो फ्रेंड्स की स्टोरी है। एक है आगा शाहिद अली जिनकी पिक्चर मैंने आपको दिखाई थी, और दूसरी है ये जो पिक्चर आप मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे देख रहे हैं, ये है अमिताभ घोष जिन्होंने ये चैप्टर लिखा है। बेसिकली ये चैप्टर कोई स्टोरी नहीं है बल्कि एक मेमोयर है। मेमोयर यानी जब आप कोई लेख लिखते हो किसी की मेमोरी में या किसी की याद में, तब आप उसे मेमोयर कहते हो। तो बेसिकली ये चैप्टर एक मेमोयर है जो अमिताभ घोष ने लिखा है आगा शाहिद अली की याद में, क्योंकि आगा शाहिद अली जो है उनकी डेथ हो गई है और दोनों फ्रेंड्स थे। तो जब आगा शाहिद अली को पता चला कि उनको ब्रेन ट्यूमर हो गया है, कैंसर हो गया है और ये बीमारी उनको डेथ तक लेकर ही जाएगी और वो ठीक नहीं हो पाएंगे, तो उन्होंने अपने फ्रेंड अमिताभ से रिक्वेस्ट करी कि मेरी डेथ के बाद तुम मेरा एक काम ज़रूर करना, तुम मेरे बारे में कुछ लिखना, यानी मेरे बारे में किताब लिखना। अब उन्होंने ऐसा क्यों बोला? क्योंकि आगा शाहिद अली को ये बात पता है कि एक इंसान के बातें, यादें सब इंसान भूल जाते हैं, लेकिन उनकी डेथ के बाद भी अगर किसी को आप याद रख सकते हो तो वो एक ही तरीका, अगर उसके बारे में किताब लिख जाए, उसके बारे में कोई लेख लिख जाए, तो वो इंसान लिव्स फॉर एवर। तो इसीलिए आगा शाहिद अली ने रिक्वेस्ट करी अपने फ्रेंड अमिताभ घोष को कि तुम मेरे बारे में लिखो। और क्यों रिक्वेस्ट करी? क्योंकि वो उनके फ्रेंड हैं और क्योंकि उनके बारे में बहुत ज़्यादा जानते थे, तो इसीलिए उन्होंने बोला कि चलो। पहले तो अमिताभ घोष मान नहीं रहे थे कि कैसे, एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे कि अरे मैं अपनी फ्रेंड की डेथ कैसे एक्सेप्ट करूँ और उसको कैसे बोलूँ कि हाँ हाँ डेथ के बाद मैं तुम्हारे लिए लिख लूँगा। तो वो थोड़े से रेजिस्ट कर रहे थे स्टार्टिंग में, बट then किसी तरह कमांड दे के, मना के, ऑर्डर दे के जो आगा शाहिद अली हैं उन्होंने अपने फ्रेंड अमिताभ को मना लिया उनके बारे में लिखने के लिए।
अब जो आगा शाहिद अली हैं ये बेसिकली कश्मीरी हैं, कश्मीर से बिलोंग करते थे और कश्मीर के एक्सपैट्रिएट हैं, यानी कि अपनी कंट्री छोड़ के जब आप किसी दूसरी कंट्री में जाके फाइनली सेटल हो जाते हो तो आप वहाँ के एक्सपैट्रिएट हो जाते हो। तो वो कश्मीर के एक्सपैट्रिएट थे और वहाँ रहते थे यूएसए में। और लेकिन फॉरेन में रहने के बाद भी उन्होंने अपनी रूट्स, अपनी जड़ों को नहीं छोड़ा। वो कश्मीरी फूड, कश्मीरी ट्रेडिशन सबको बहुत याद करते थे। आगा शाहिद अली एक मुस्लिम थे, लेकिन उन्होंने हमेशा हर रिलीजन को अपने साथ जोड़ के रखने की कोशिश करी, चाहे वो हिंदूज़ हो, चाहे वो बंगालीज़ हो या कोई भी रिलीजन हो। हम इस चैप्टर में काफ़ी सारे इंस्टेंसेस, काफ़ी सारे ऐसी चीज़ें पढ़ेंगे जिससे हमें इन बातों का पता चलेगा। Now let's begin with the introduction. The Ghat of the Only World written by Amitav Ghosh is a promise fulfilled by a friend. तो ये जो चैप्टर है the Ghat of the Only World, ये अमिताभ घोष ने लिखा है और एक प्रॉमिस किया था उन्होंने अपने फ्रेंड आगा शाहिद अली की डेथ से पहले कि ठीक है, मैं तुम्हारी डेथ के बाद तुम्हारे बारे में कुछ लिखूंगा। तो बस इसीलिए उन्होंने ये मेमोयर यानी उनकी याद में ये लिखा है chapter. Before cancer took him totally and consumed Shahid's life, he made the author promise him to write about him after he died. तो उनको कैंसर हो गया था और कैंसर उनकी लाइफ को बिल्कुल कंज्यूम कर गया, यानी उनको पूरी तरीके से खा गया, उनकी पूरी जान ले ली। किसकी? शाहिद अली की। तो उन्होंने उससे पहले ही जब उन्हें पता चल गया था कि भाई मैं मरने वाला हूँ, उन्होंने अपने फ्रेंड को रिक्वेस्ट करी कि तुम मेरे बारे में लिख लेना। The lesson revolves around Shahid. जो लेसन है वो शाहिद के बारे में चलेगा पूरा। What he liked and how he lived his life. क्या शाहिद अली को पसंद था, क्या नहीं पसंद था, वो अपनी लाइफ कैसे जीता था। शाहिद अली एक बहुत जिंदा दिल इंसान था। सबसे पहले तो मैं बता दूं क्यों, क्योंकि उनको उनके डेथ के बारे में भी पता चल गया ना, उसके बाद भी वो कभी डिप्रेस नहीं रहते थे। उनके घर में हमेशा पार्टीज होती रहती थी, लोग आते थे, खाना पीना बनता रहता था एंड वो एक बहुत मस्त इंसान थे। तो डेथ की वजह से इन्होंने अपने आप को कभी डिप्रेस नहीं किया। As if it were a celebration, उनकी लाइफ हमेशा एक सेलिब्रेशन की तरह थी। Even after he was diagnosed by the disease, जब उनको डिजीज़ के बारे में, कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी के बारे में अपने लिए पता चला, उसके बाद भी वो एक हर दिन अपना सेलिब्रेशन जैसे जीते थे, कभी भी रोकर अपनी लाइफ उन्होंने नहीं जी। Now let's begin with the lesson's explanation in detail. A dying man, an expatriate from Kashmir, asks the author to write something about him after he is gone. The following piece is what Amitav Ghosh wrote to keep his promise. तो ये जो following piece है, ये जो पूरा memoir chapter है, ये अमिताभ घोष ने अपने friend की डेथ के बाद लिखा है। और वो फ्रेंड जो कि डाइंग मैन था, यानी कि उसको पता चल गया था कि उसकी डेथ होने वाली है कैंसर की वजह से। और वो कौन थे? वो एक एक्सपैट्रिएट है, यानी a person who lives outside their own country, यानी कि वो कश्मीर के थे, इंडिया से बिलोंग करते थे और यूएसए में जाके सेटल हो गए थे, तो वो वहीं रहते थे। तो वो एक्सपैट्रिएट थे कश्मीर के और उन्होंने अपने ऑथर अमिताभ घोष, अपने फ्रेंड को रिक्वेस्ट करी कि आफ्टर he is gone, यानी उनकी डेथ के बाद वो उनके बारे में कुछ लिखें।
The first time that Agha Shahid Ali spoke to me about his approaching death was on 25th April 2001. अब ये मी कौन है? ये अमिताभ घोष है। अब ये जो पूरा चैप्टर है ये अमिताभ घोष बता रहे हैं हमें, तो बेसिकली वो ही नरेट कर रहे हैं, वो पूरा नरेट कर रहे हैं, बता रहे हैं। तो वो बोल रहे हैं कि पहली बार जब आगा शाहिद अली ने मुझे यानी अमिताभ घोष को अपनी अप्रोचिंग डेथ यानी कि आने वाली मौत के बारे में बताया था, वो डेट थी 25 April 2001। The conversation began routinely. Amitav Ghosh ने कॉल किया था किसको? आगा शाहिद अली को, और फ़ोन कॉल पे ही इनकी पूरी बात हो रही थी रूटीनली, यानी नॉर्मली उनकी कॉन्वर्सेशन बातचीत स्टार्ट हुई फ़ोन पे। I had telephoned to him to remind him that we had been invited for a friend's house for lunch and that I was going to come by his apartment to pick him up. तो अमिताभ ने कॉल करके बोला शाहिद को कि हमें एक किसी फ्रेंड ने इनवाइट किया है लंच के लिए, तो मैं आ जाता हूँ तुम्हें पिक करने तुम्हारे अपार्टमेंट, तुम्हारे बिल्डिंग के नीचे, एंड उसके बाद हम साथ में उस फ्रेंड के यहाँ चल देंगे। Although he had been under treatment for cancer for some 14 months. अब आगा शाहिद अली कैंसर के ट्रीटमेंट से कुछ लास्ट 14 मंथ्स से ट्रीटमेंट हो रहा था, लेकिन उन्होंने अभी ये बात किसी को बताई नहीं थी, अमिताभ को भी नहीं बताई थी। Shahid was still on his feet. Shahid was still on his feet यानी उनका ट्रीटमेंट चल रहा था कैंसर का और अभी भी वो अच्छे खासे अपने पैरों पे खड़े थे। एंड परफेक्टली लूसिड, लूसिड यानी अंडरस्टैंडेबल, यानी अभी ऐसा नहीं था कि उनको कुछ समझ नहीं आ रहा था या उनके दिमाग में कुछ दिक्कत आ गई थी, उन्हें सब कुछ समझ में आ रहा था, except for occasional lapses of memory. Occasional यानी कभी कभी कोई चीज़ भूल जाते थे, ऐसा होता था क्योंकि उनको ब्रेन ट्यूमर था, दिमाग में था, कैंसर था। तो वो कह रहे थे कि वो अभी भी अपने पैरों पे खड़े थे, चीज़ें उनको समझ में आ रही थी, भले ही उनका 14 मंथ से ट्रीटमेंट चल रहा था लेकिन फिर भी बेटर कंडीशन में थे, बस कभी कभी लैप्स ऑफ मेमोरी हो जाता था, यानी कभी कभी कोई चीज़ें भूल जाते थे। I heard him thumbing through his engagement book and then suddenly he said. Engagement book क्या होती है? शेड्यूल बुक है। एक लोगों के पास शेड्यूल बुक होती है जिसमें उनका पूरा लिखा रहता है कि इस डेट पे इस टाइम पे हम ये करेंगे, इस टाइम पे हमें यहाँ जाना है, इस टाइम पे हमारी ये मीटिंग है, इस टाइम पे हमारा किसी के साथ अपॉइंटमेंट है, तो इसे हम इंगेजमेंट बुक कहते हैं। तो अमिताभ ने फ़ोन पे सुना कि उन्होंने अपनी थंब किया, यानी कि अपनी इंगेजमेंट बुक बंद करी और बोला, Oh dear, I can't see a thing. There was a brief pause and then he added, I hope this doesn't mean that I'm dying. उनको कुछ समझ में नहीं आया शाहिद को कि वो क्या बोले, और उन्होंने अपनी इंगेजमेंट बुक बंद करते हुए बोली कि थोड़ा ब्रीफली पॉज लिया ना, 2 मिनट चुप हुई और उन्होंने कहा कि मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा, और कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरी डेथ होने वाली है। पहली बार इस तरीके से आगा शाहिद अली ने अमिताभ को अपनी डेथ के बारे में फ़ोन पर बताया कि सडनली उसने अपनी बुक बंद करी और बोला मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा और ऐसा तो नहीं कि कहीं मैं मरने वाला हूँ। Although Shahid and I had talked a great deal over the last many weeks, I had never before heard him touch on the subject of death.
अब अमिताभ कह रहे हैं कि शाहिद और मैं पिछले कई हफ्तों से अच्छे से बात कर रहे हैं, बढ़िया बात कर रहे हैं, उसने तो कभी इतने इंपॉर्टेंट टॉपिक यानी डेथ जैसे ऐसे टॉपिक के बारे में कभी बात ही नहीं करी मुझसे। I did not know how to respond. अब जैसे ही उन्होंने बोला कि कहीं मेरी डेथ तो नहीं होने वाली, शाहिद को अमिताभ को समझ ही नहीं आया कि मैं इस बात पे कैसे रिस्पॉन्ड करूं, कैसे रिएक्ट करूं, क्या बोलूं मैं इसको। His voice were completely at odds with the content of what he had just said, light upon the point of jocularity. At odds का मतलब क्या होता है? At odds यानी इन conflict at variation, यानी कि जो आप बोल रहे हो, जिस टॉपिक के बारे में आप बोल रहे हो, कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है डेथ, और जिस तरीके से आप उसको बोल रहे हो वो जोक्यूलैरिटी में बोल रहे हो, यानी कि जोक के फॉर्म में बोल रहे हो। तो वो इतने इंपॉर्टेंट टॉपिक डेथ के बारे में बोल रहा था, लेकिन किस तरीके से बोल रहा था? जोक फॉर्म में, मजाक करते फॉर्म में बोल रहा था। तो अमिताभ को समझ ही नहीं आया कि सच बोल रहा है कि झूठ बोल रहा है, मजाक कर रहा है कि सही में सीरियस है कि हाँ भाई इसकी डेथ होने वाली है, इसको कोई बीमारी है। I mumbled something innocuous. Mumbled यानी कि say something making it difficult to hear, यानी अपने अंदर मुड़ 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 धीरे धीरे अपने अंदर बोल दिया और सामने वाले को सुनाई नहीं दे। इनोक्यूअस का मतलब होता है not harmful और ऑफेंसिव, यानी ऐसे जो किसी को कोई चीज़ हार्म ना करे। तो उसने म म म करके मुड़ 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 करके मम्बल करा, किसने? अमिताभ ने मन ही मन में, और कुछ ऐसी चीज़ बोली जो ऑब्वियसली उसको हार्म नहीं करेगी, किसको? शाहिद अली को। और उन्होंने बोला फिर, no Shahid, of course not, you will be fine. उसने बोला अपने फ्रेंड को, शाहिद नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा कि तुम्हारी डेथ होगी, तुम ठीक हो जाओगे। He cut me short. और वो भी बात ही कर रहे थे अमिताभ, शाहिद अली ने उनको कट किया, यानी उनकी बात को काटते हुए रोकते हुए कहा, in a tone of voice that was at once quizzical and direct. Quizzical यानी इंडिकेटिंग माइल्ड और अम्यूज्ड पजलमेंट। थोड़ा सा उसने कंफ्यूज होके कंफ्यूजन फॉर्म में बोला, when it happens I hope you will write something about me. तो थोड़ा कंफ्यूज होके अमिताभ की बात को काटते हुए आगा शाहिद अली बोलते हैं कि अगर जब होगा ऐसा, जब मेरी डेथ होगी तो I hope तुम मेरे बारे में कुछ लिखोगे। तो वो अपने फ्रेंड से कुछ रिक्वेस्ट कर रहा है कि तुम मेरी डेथ के बाद लिखो, क्योंकि इस स्टेटमेंट से हमें समझ में आ रहा है कि आगा शाहिद अली को पक्के से पता चल गया था कि उनकी डेथ होगी, वो ठीक नहीं हो पाएंगी। I was shocked into silence. अब ये बात सुन के अमिताभ शॉक में आ गए और बिल्कुल साइलेंट हो गए कि शिट, मतलब ये बिल्कुल सही बात है, ये मजाक नहीं कर रहा है कि डेथ होगी मतलब इसकी। And a long moment passed before I could bring myself to say that things that people say on such occasions. उसके बाद इस तरीके के ओकेजन्स में जब कोई आपको अपनी डेथ के बारे में बता रहा है, अमिताभ को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या बोले, वो शॉक में था लिटरली। फिर उन्होंने अपने आप को गैदर किया, अपने दिमाग को शांत किया एंड वो बोलने की कोशिश करी जो लोग इस तरीके के मोमेंट्स पर बोलते हैं।
Shahid, you will be fine, you have to be strong. तो उन्होंने क्या बोला अपने फ्रेंड को कि शाहिद तुम स्ट्रांग रहो, तुम ठीक हो जाओगे जल्दी। From the window of my study I could see a corner of the building in which he lived. तो अब इस लाइन से हमें ये पता चल रहा है कि आगा शाहिद अली और अमिताभ घोष दोनों पास ही में रहते थे, यानी एक ही लोकेलिटी में रहते थे, क्योंकि अमिताभ घोष की विंडो से, स्टडी की विंडो से, यानी जहाँ पे उनका स्टडी रूम था वहाँ की विंडो से उनको वो बिल्डिंग का कॉर्नर दिखाई देता था जहाँ पे आगा शाहिद अली रहते थे। सम 8 ब्लॉक्स अवे, तो कुछ ऐसे 8 ब्लॉक्स थे, ऐसे 8 बिल्डिंग्स दूर दो उन लोगों का इस तरीके से ऐसे अपार्टमेंट्स थे। It was just a few months since he moved there. He had been living a few miles away in Manhattan when he had a sudden blackout in February 2000. तो यहाँ पे अमिताभ बता रहे हैं कि सबसे पहले आगा शाहिद अली जो है वो मैनहट्टन नाम की जगह पे रहते थे, लेकिन फरवरी 2000 में उनका एकदम सडन ब्लैकआउट हो गया। सडन ब्लैकआउट होना यानी आंखों के सामने अंधेरा छा जाना, अनकॉन्शियस होना, चक्कर आ जाना, ऐसा हुआ और उनको पता चला उनके डिजीज़ के बारे में। तो वो कहाँ शिफ्ट होके आ गए? यहाँ अमिताभ घोष के पास, और वहीं पे ब्रुकलिन में, ब्रुकलिन नाम की जगह पे। पहले मैनहट्टन में रहते थे, फिर ब्रुकलिन में आ गए। क्यों आ गए? क्योंकि वहाँ पे अमिताभ घोष पास में थे और आगा शाहिद अली की जो छोटी सिस्टर है समीता, वो भी वहीं रहती थी। तो उसको लगा मेरा फ्रेंड, मेरी सिस्टर पास में है, तो मैं यहाँ शिफ्ट हो जाता हूँ, अगर कोई दिक्कत होगी तो at least they will be the nearest people to help me out. After test reveal that he had malignant brain tumour, जैसे ही उनका ब्लैकआउट हुआ फरवरी 2000 में, उन्होंने कुछ टेस्ट करवाए अपने और उनको पता चला कि उनको मेलिग्नेंट ब्रेन ट्यूमर है। मेलिग्नेंट यानी एक ऐसा डेंजरस बीमारी जो अनकंट्रोलेबल है, जो रुकेगी नहीं, वो है। तो उन्होंने डिसाइड किया कि मैं ब्रुकलिन में आके रहता हूँ, जहाँ पे अमिताभ घोष और उनकी छोटी सिस्टर समीता रहती है। अब समीता क्या करती है? Samita teaches at the Pratt Institute a few blocks away from the street where I live. तो ब्रुकलिन की जो स्ट्रीट में जहाँ पे अमिताभ रहते हैं उससे कुछ ब्लॉक्स दूर ही जो उनकी छोटी सिस्टर समिता है वो एक प्रैट इंस्टीट्यूट में पढ़ाती है, यानी कि बेसिकली उनकी छोटी सिस्टर एक टीचर है जो कि वही है। तो बेसिकली ब्रुकलिन नाम की जगह पे अमिताभ घोष रहते हैं, कुछ ब्लॉक्स, 8 ब्लॉक्स दूर किसका अपार्टमेंट है? आगा शाहिद अली का। वहीं पास में उनकी बहन भी रहती है और उनकी बहन का जो इंस्टीट्यूट है जहाँ वो पढ़ाती है वो भी वहीं है। तो सब बेसिकली आस पास हैं। तो शाहिद अली को एक सपोर्ट था कि फ्रेंड्स हैं, फैमिली है, सिस्टर है, आस पास ही सब रहते हैं उनकी डिजीज के टाइम पे।
Shahid ignored my reassurances. तो जो अमिताभ घोष हैं वो बार बार रीअश्योरेंस देते रहते शाहिद को कि अरे नहीं नहीं टेंशन मत लो, you will be fine, ठीक हो जाओगे, सब बढ़िया हो जाएगा। लेकिन उसने सब इग्नोर कर दिया अमिताभ घोष की इन बातों को, क्योंकि उसको पता था कि इन अश्योरेंसेस का, इन बातों का कोई मतलब नहीं है, मेरी तो डेथ होने वाली है। उसको डॉक्टर्स ने तो बोल दिया था कि बस आपकी अब डेथ का टाइम नियर है, आप में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं आ रहा है। He began to laugh and it was then I realized that he was dead serious. वो हंसने लग गए ये बातें सुन के। कौन? शाहिद, कि अरे मत करो, मत बोलो मुझसे ये सब बातें, ये सब किसी मतलब का नहीं है, मुझे पता है मेरी डेथ होने वाली है। तो तब समझ में आया अमिताभ घोष को कि my God he is dead serious, यानी वो सीरियस है, कोई मजाक वजाक नहीं चल रहा है। I understood that he was entrusting me with quite specific charge. तो यहाँ पे अमिताभ घोष समझ गए कि वो इंट्रस्ट कर रहा है, यानी कि शाहिद अली जो है वो अमिताभ घोष में यकीन है कि वो शायद इनके बारे में कुछ लिखेंगे। He wanted me to remember him not through the spoken recitatives of memory and friendship but through the written word. Recitatives यानी कि जो डायलॉग्स और कॉन्वर्जेशंस होते हैं। तो वो समझ गए अमिताभ घोष की जो आगा शाहिद अली हैं वो नहीं चाहते कि उनकी डेथ के बाद अमिताभ घोष या दुनिया उनको उनके रेसिटेटिव्स यानी बातों से, डायलॉग्स या फ्रेंडशिप से याद रखे, बल्कि कुछ उनके बारे में रिटन रिकॉर्ड हो उससे याद रखे। वो चाहते थे कि उनके बारे में कोई किताब लिखी जाए जिसे सब पढ़ें और आगा शाहिद अली को जाने। Shahid knew all too well that for these writers for whom things become real only in the process of writing, there is an inbuilt resistance to dealing with loss and bereavement. Bereavement यानी loss, deprivation, grief या sorrow या दुख। तो यहाँ पे अमिताभ घोष बता रहे हैं कि आगा शाहिद अली को ये बात पता थी कि अगर कोई राइटर या लेखक किसी के बारे में लिख रहा है तो वो अच्छा और रियलिस्टिक तभी लिख सकता है जब राइटर खुद उस पेन से, उस तकलीफ से, उस सॉरो से गुजरा है, उस सैडनेस से गुजरा है। इसीलिए आगा शाहिद अली ने अमिताभ घोष को रिक्वेस्ट किया कि तुम मेरे बारे में लिखोगे, क्योंकि उसको पता था कि मेरी डेथ के बाद मेरे फ्रेंड अमिताभ घोष को बहुत दुख होगा और वो इस तकलीफ से गुजरेगा मेरी डेथ के बाद, और वो क्योंकि तकलीफ से गुजरा है तो वो जब लिखेगा तो उसकी राइटिंग्स में बहुत रियलिज्म होगा, बहुत रियलिटी होगी और दुख जो है झलकेगा, तो बेस्ट लिखेगा वो जो भी लिखेगा। इसीलिए उन्होंने अमिताभ घोष को रिक्वेस्ट की लिखने के लिए। He knew that my instincts would have led me to search for reasons to avoid writing about his death. He कौन? शाहिद अली। तो आगा शाहिद अली को पता था कि अमिताभ घोष कुछ ना कुछ रीजंस देंगे ना लिखने के, क्योंकि ऑब्वियसली वो कैसे लिखे, वो कैसे बोले कि हाँ ठीक है ठीक है तुम्हारी डेथ के बाद मैं लिख लूँगा, वो कैसे एक्सेप्ट करे कि मेरे फ्रेंड की डेथ हो रही है। तो उसको तो आगा शाहिद अली, अमिताभ घोष कह रहे हैं कि आगा शाहिद अली को पता था कि मैं कुछ ना कुछ रीजंस दूंगा, और रीजंस मैं क्या दूंगा, I would have told myself that I was not a poet. तो वो क्या रीज़न दे सकते होंगे?
आगा शाहिद अली को ना लिखने के लिए कि अरे मैं कोई पोएट थोड़ी हूँ, मैं कोई कवि थोड़ी हूँ, तुम मुझे मत बोलो लिखने के लिए। That our friendship was a recent date. और वो ये रीज़न भी दे सकते थे शाहिद अली को कि अरे हम लोग कोई बहुत पुराने दोस्त थोड़ी, कुछ रीसेंट, कुछ फ्यू मंथ्स या 1-1.5 साल पुराने ही फ्रेंड्स हैं, मुझे तुम्हारे बारे में क्या ही पता होगा। That there were many others who knew much better and would be writing for greater understanding and knowledge. या वो ये रीज़न दे सकते थे शाहिद अली को कि मुझसे भी ज़्यादा कोई ऐसे लोग हैं जो तुम्हें तुम्हारे बारे में, तुमसे मतलब तुम्हारे बारे में मुझसे ज़्यादा जानते हैं, वो बेटर लोग होंगे, वो राइटर्स अच्छे होंगे तुम्हारे बारे में लिखने के लिए। तो शाहिद अली को ये समझ में आ गया था कि अमिताभ घोष उनको ये सारे रीजंस दे सकते हैं ना लिखने के। इसीलिए all this Shahid had guessed, Shahid ने ये पहले गेस कर लिया था कि अमिताभ मुझे रीजन देगा कि अभी अभी हमारी दोस्ती हुई है, दूसरे मैं पोएट नहीं हूँ या दूसरे लोग तुम्हें ज़्यादा अच्छे से जानते हैं मुझसे। तो उन्होंने ये चीज़ गेस कर ली शाहिद ने, and he had decided to shut off those routes while there were still time. तो उन्होंने कोई बात नहीं सुनी अमिताभ की और उनकी बात को सिर्फ कमांड दिया, उनको बोला you must write about me. तो उन्होंने बस एक स्टेटमेंट दिया अमिताभ को कि नहीं, you must write about me, तुम्हें मेरे बारे में लिखना होगा और तुम ही लिखोगे। तो बस जब फ्रेंड ने बोल दिया तो अमिताभ घोष के पास कोई चॉइस नहीं थी और उन्होंने वहां पे डिसाइड किया कि ठीक है, I will write something about you after your death. Clear though it was that his imperative would have to be acknowledged, I could think of nothing to say. What are the words in which one promises a friend that will write about him after his death? Imperative का मतलब an authoritative command. तो बस एक command, एक order दे दिया शाहिद ने अमिताभ को, इसलिए उनके पास कोई choice नहीं थी और हाँ बोल दिया। और वो कहते हैं अमिताभ की वो कौन से शब्द हैं जिसमें मैं अपने दोस्त से ये बोलूँ कि हाँ ठीक है, तुम्हारी मौत के बाद, तुम्हारी डेथ के बाद मैं तुम्हारे बारे में लिखूंगा। उन्हें समझ लिखना उनके लिए प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन डेथ के बाद उनके लिए लिखना और एक्सेप्ट करना पहले से, ये चीज़ उनके लिए डिफिकल्ट थी। किसके लिए? अमिताभ के लिए। Finally I said, Shahid, I will do the best I can. तो उन्होंने बहुत भारी मन से उन्होंने शाहिद को बोला ठीक है शाहिद, मैं तुम्हारे लिए लिखूंगा और जो बेस्ट होगा वो लिखूंगा तुम्हारे लिए। By the end of the conversation I knew exactly what I had to do. तो वो लोग अभी भी टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन पे थे और कॉन्वर्सेशन खत्म होने तक फाइनली अब तक अमिताभ को समझ आ गया था कि उसे क्या करना है। I picked up my pen, noted the date and wrote down everything I remembered of that conversation. तो अमिताभ घोष ने उसी वक्त अपनी पेन उठाई और वो सारी कॉन्वर्सेशन में जो भी उन्होंने बात करी, जो भी कॉन्वर्सेशन की डिटेल्स थी वो लिखकर उन्होंने रख ली। क्यों? क्योंकि अब उनको उनके बारे में किताब लिखनी थी। तो बेसिकली अमिताभ का काम यहीं से स्टार्ट होता है कि उनके बारे में और जाने और उनसे कॉन्वर्सेशन करें ताकि वो बुक्स में वो सब चीज़ें मेंशन कर पाएँ। ऑल्सो हर चीज़ को रिकॉर्ड करके लिखें जो मेंशन करी जाएंगी बुक्स में। तो अमिताभ ने अपना काम अभी से ही स्टार्ट कर दिया था।
This I continue to do for next few months. और आने वाले कई मंथ्स तक उन्होंने ऐसे ही शाहिद अली से बहुत सारी कॉन्वर्जेशंस करी, उसके बारे में चीज़ें रिकॉर्ड करते रहे। It is this record that had made possible it, he made it possible for me to fulfil the pledge I made that day. Pledge का मतलब क्या होता है? जब आप किसी से कोई प्रॉमिस करते हो, तो कहता है इन्हीं रिकॉर्ड्स की वजह से जो मैंने प्लेज किया था शाहिद से, जो प्रॉमिस किया था, वो आज मैं फुलफिल कर पाया हूँ, यानी कि ये बुक लिख पाया हूँ उसके बारे में, chapter. I knew Shahid's work long before I met him. तो अब यहाँ पे अमिताभ बता रहे हैं कि जब मैं शाहिद से मिला भी नहीं था, उससे पहले से मैं उसके काम को पढ़ चुका था, क्योंकि आगा शाहिद अली कौन थे? एक बहुत रिनाउंड, बहुत फेमस पोएट, राइटर, ऑथर रह चुके हैं। तो वो कहते हैं मैंने उसके कई सारी बुक्स वगैरह पढ़ी हैं और मैं उससे जब मिला भी नहीं था, जब मेरी उससे फ्रेंडशिप भी नहीं होती, मैंने उसके काम को काफ़ी पढ़ रखा था। His 1997 collection, The Country Without a Post Office, had made a powerful impression on me. तो वो कहते हैं कि एक पोएम जो लिखी थी किसने, आगा शाहिद अली ने, जिसका नाम था The Country Without a Post Office. कह रहे हैं कि उन्होंने जो ये पोएम लिखी थी, इसने इसका मेरे ऊपर बहुत काफ़ी प्रभाव डाला है, क्योंकि इसमें बहुत इंपॉर्टेंट सेंसिटिव टॉपिक्स के बारे में बात हुई है। तो यही बता रहे हैं हमें Amitav. His voice was like none I had ever heard before, at once lyrical and fiercely disciplined, engaged and yet deeply inward. तो अब ये वॉइस कौन सी बात हो रही है? ये आगा शाहिद अली की आवाज़ की बात नहीं हो रही। ये आवाज़ का मतलब ये है कि जो उन्होंने पोम लिखी थी the country without a post office, इसमें जो उन्होंने लिखा था वो ऐसा लिखा था कि अमिताभ घोष ने अपनी लाइफ में कभी ऐसा पढ़ा नहीं था, क्योंकि इतना इम्पैक्टफुल था, उन पर इतना इम्प्रेशन डाला उनकी राइटिंग्स ने। तो वो बता रहे हैं कि ये पोम, ये जो वो एक पोम थी काफ़ी लिरिकल थी, फियर्सली डिसिप्लिन, यानी बहुत पावरफुल तरीके से इसमें लिखा गया था। इसमें कश्मीर के वायलेंस के बारे में टॉपिक्स उठाए गए, तो काफ़ी पावरफुल कंटेंट था इनकी पोम में। इंगेज, यानी जो भी रीडर पढ़ेगा इनकी इस पोम को वो इंगेज रहेगा, यानी बोर नहीं होगा। एंड येट डीपली इनवर्ड, यानी कि दिल को छू जाएंगे इस पोम के वर्ड्स। तो ये सब आगा शाहिद अली ने लिखा था अपनी पोम में, जिसका बहुत भारी प्रभाव, बहुत इंप्रेशन डाला किसके ऊपर? अमिताभ घोष के ऊपर। Not for him the mock casual almost prose of so much contemporary poetry. His was a voice that was not ashamed to speak in a bardic register. अब कंटेम्प्रेरी का मतलब क्या होता है? People living in the same time, जो लोग एक समय में एक एज में सब एक साथ रहती है जो जनरेशन, उसे हम कंटेम्प्रेरी या कंटेम्प्रेरीज कहते हैं। जैसे आप लोग, हम लोग सब एक टाइम पर एक साथ रह रहे हैं, तो हम लोग कंटेम्प्रेरीज हैं, यानी एक एज में हैं। और बार्ड्स कौन होते हैं?
बार्ड्स का मतलब होता है पोएट्स, पोएट्स को हम बार्ड्स भी कहते हैं। तो यहाँ पे कह रहे हैं to speak in a bardiac register, इसका मतलब होता है अ पोएटिक स्टाइल, क्योंकि बार्ड्स होते हैं पोएट्स, तो बार्डियाक रजिस्टर में बोलना यानी इस तरीके से बोलना जो एक पोएट, एक कवि जिस तरीके से बोलता है पोएटिक स्टाइल में, उसे बार्डियाक रजिस्टर कहते हैं। तो वो ये कह रहे हैं, अमिताभ ये कह रहे हैं कि जो आगा शाहिद अली थे वो एक उस ज़माने की कंटेम्प्रेरी पोइट्रीज लिखते हैं ना, हमारे ज़माने, हमारे एज में जो पोइट्रीज लिखी थी सबसे अच्छी पोइट्री थी उनकी ये। और उनकी जो पोइट्री में जो लिखा था वो he wrote to speak in an bardiac register, यानी कि कभी भी अमिताभ घोष जो थे, कभी भी आगा शाहिद अली थे, अपने पोइट्रीज में जो उन्हें लिखना रहता था अशेम होके, बिल्कुल बेशरम होके लिखते थे, यानी कि उनको किसी चीज़ की शर्म नहीं थी, ना किसी चीज़ का डर था, हमेशा हर चीज़ ब्यूटीफुली पावरफुल वे में लिखते और पोइटिक स्टाइल में लिखते थे। उनको कोई भी अपना व्यू एक्सप्रेस करने में दुनिया का डर नहीं था और बिल्कुल फियर्सली यानी अग्रेसिवली बहुत कॉन्फिडेंस से अपनी पोएम्स में अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस करते थे। I knew of no one else who would ever even conceive of publishing a line like mad heart be brave. Conceive यानी form a plan or an idea in the mind. तो आई कौन? अमिताभ घोष। तो अमिताभ घोष कहते हैं मैं कभी सोच भी नहीं सकता था, ना मैं किसी को जानता था जो कभी ऐसा प्लान करेगा अपनी पोएम्स में लिखने का इस तरीके की लाइन। कैसी line? Mad heart be brave, यानी दिल को पागल रखो, यानी दिल को खुश रखो, जैसा करना है जो करना है अपनी ज़िंदगी जियो, लेकिन बी ब्रेव मतलब बहादुर बन के जैसा करना है जो करना है करो, पागलपंती करो, जैसा करना है जो करना है करो, लेकिन अपने आप को ब्रेव रखो, अपने आप को स्ट्रॉन्ग रखो। तो इस तरीके की जो लाइंस थी वो सिर्फ आगा शाहिद अली लिख सकते थे अपनी पोम्स में, और किसी को नहीं जानते थे अमिताभ घोष जो इस तरीके की बोल्ड लाइंस अपनी पोम्स में लिखे। In 1998, I quoted a line from The Country Without a Post Office in an article that touched briefly on Kashmir. तो वो कहते हैं कि 1998 में मैंने आगा शाहिद अली की जो पोम थी The Country Without a Post Office, उसमें से एक लाइन निकाली जो मैंने किसी आर्टिकल में लिखी थी जो कश्मीर को ब्रीफली टच करे, क्योंकि आगा शाहिद अली कहाँ के थे? कश्मीर के थे, मैंने आपको बताया। और भले ही वो कहीं दूसरी कंट्री में रहते थे लेकिन अपने कश्मीर से, कश्मीर के कल्चर से, अपने रूट से बहुत जुड़े हुए थे, बहुत कनेक्टेड थे। इनफैक्ट उनकी हर पोम में जो भी वो लिखते थे उसमें कश्मीर के बारे में ज़रूर कुछ ना कुछ वो लिखते थे या मेंशन करते थे। At the time all I knew about Shahid was that he was from Srinagar. Srinagar क्या है? कश्मीर का कैपिटल है, तो वो श्रीनगर से थे बता रहे हैं वो। And had studied in Delhi, और दिल्ली में उन्होंने अपनी पढ़ाई करी है।
I had been at Delhi University myself, but although our time there had briefly overlapped, we had never met. तो अमिताभ घोष बता रहे हैं कि आगा शाहिद अली श्रीनगर के रहने वाले थे और दिल्ली में उन्होंने अपनी पढ़ाई कंप्लीट करी है। और बता रहे हैं अमिताभ कि मैं भी दिल्ली यूनिवर्सिटी में ही पढ़ा था, लेकिन हमारा टाइम ओवरलैप हुआ। क्या हुआ था कि जो शाहिद अली हैं वो कुछ साल सीनियर यानी बड़े हैं अमिताभ घोष से। तो बस ऐसा हुआ कि भाई वो सीनियर होंगे, वो जूनियर होंगे। और जब अमिताभ घोष, जब आगा शाहिद अली फेयरवेल हो गया होगा, वो उन्होंने कॉलेज कंप्लीट किया होगा, तो अभी भी वो शायद पढ़ रहे होंगे। तो वो कह रहे हैं कि मुझे थोड़ा बहुत उनके बारे में पता था, but we had never met. हम सेम कॉलेज में थे पर हम कभी भी हमने पढ़ा नहीं था, साथ में मिले नहीं थे हम। We had friends in common, however, and one of them put me in touch with Shahid. तो वो ये बताते कि हमारे बहुत सारे कॉमन फ्रेंड्स थे और उन्हीं कॉमन फ्रेंड्स की वजह से मेरी और शाहिद की फ्रेंडशिप हुई थी। In 1998 and 1999 we had several conversations on the phone and even met a couple of times. तो कह रहे हैं 1998 में और 1999 में हमारी काफ़ी सारी फ़ोन पे बातचीत हुई और हम कुछ बार मिले भी। But we were no more than acquaintances until he moved to Brooklyn the next year. तो वो कह रहे हैं कि हम लोग सिर्फ एक्वेंटेंसेस थे तब तक, यानी थोड़ा बहुत एक दूसरे को जानते थे, कोई बहुत अच्छे फ्रेंड्स नहीं थे मैं और शाहिद। लेकिन जब वो ब्रुकलिन में मेरी लोकेलिटी में 8 ब्लॉक्स दूर यहाँ पे शिफ्ट होके आया, तब जाके हमारी फ्रेंडशिप बढ़ी, हम रोज़ मिलने लगे, लंच पे जाने लगे। तो इस तरीके से हम लोग काफ़ी अच्छे तब फ्रेंड्स बने। पहले तो हम सिर्फ एक्वेंटेंसेस थे, यानी सिर्फ थोड़ा बहुत एक दूसरे को जानते थे। Once we were in the same neighborhood, we began to meet for occasional meals and quickly discovered that we had a great deal in common. तो वो कह रहे थे कि जैसे हम सेम लोकेलिटी में, सेम पड़ोस में रहने लगे, तो हम लोग काफ़ी बार मिलने लगे और हमें पता चला कि हम दोनों में बहुत सारी चीज़ें कॉमन है, हम दोनों को काफ़ी सारी चीज़ें सेम पसंद है। By this time of course Shahid's condition was already serious. अब इस टाइम तक शाहिद की थोड़ी कंडीशन सीरियस थी, थोड़ी उनकी तबीयत खराब रहने लगी थी, तभी तो मैनहट्टन से ब्रुकलिन शिफ्ट होके आ गए थे अपनी बहन के पास में। Yet his illness did not impede the progress of our friendship. Impede यानी became an obstacle. तो वो कह रहे हैं कि उसकी जो इलनेस थी, जो उसकी तबीयत खराब थी, वो हमारी फ्रेंडशिप को बढ़ाने में बीच में एक ऑब्स्टिकल यानी एक रोड़ा नहीं बनी, यानी कि रुकावट नहीं बनी। उसकी बीमारी थी बट फिर भी हमारी फ्रेंडशिप बढ़ती गई, हम लोग बहुत मिले, हम लोग कई बार मील्स पे जाते थे खाना खाने। We found that we had a huge roster of common friends in India, America and elsewhere. तो वो कह रहे हैं कि जब हमारी बातचीत हुई तो हमें पता चला, मुझे और शाहिद को, कि हमारे कितने सारे लिस्ट, रोस्टर यानी लिस्ट ऑफ फ्रेंड्स, हमारे कॉमन फ्रेंड्स हैं इंडिया में, अमेरिका में और दुनिया में कई सारी जगह में। We discovered Discovered a shared love for Rogan Josh, Roshanara Begum and Kishore Kumar, a mutual indifference of cricket and an equal attachment to old Bombay films. तो यहाँ पे हमको अमिताभ घोष बता रहे हैं कि जैसे जैसे हमारी बातचीत हुई, हम लंच पे मिलने लगे, रोज़ मिलते थे, मस्ती करते थे, हमें पता चला कि जो शाहिद की फेवरेट डिश है रोगन जोश, इसे रोगन जोश बोलते हैं, ये एक नॉनवेज डिश है एंड कश्मीर की फेमस डिश है। तो कह रहे हैं कि शाहिद को ये पसंद था तो मुझे भी ये चीज़ पसंद थी। उन्हें किशोर कुमार के गाने, किशोर कुमार के सब म्यूज़िक पसंद था, मुझे भी किशोर कुमार का म्यूज़िक पसंद था। उन्हें रोशन आरा बेगम की पोएट्स पोम्स पसंद थी, मुझे भी पसंद थी। रोशन आरा बेगम कौन है? रोशन आरा बेगम शाहजहां और मुमताज़ की सेकेंड डॉटर है, यानी ये मुगल्स की प्रिंसेस थी और बहुत फेमस पोएटेस थी, कवित्री थी, कविताएं लिखती थी। तो कह रहे हैं कि जो रोशन आरा बेगम की कविताएं थी वो मुझे भी पसंद थी और शाहिद को भी पसंद थी। और एक म्यूचुअल इंडिफरेंस था, एक चीज़ जो हम दोनों को ना पसंद थी वो था क्रिकेट। मुझे भी क्रिकेट नहीं पसंद था, शाहिद को भी क्रिकेट नहीं पसंद था। और वो कह रहे हैं हम लोग बहुत ज़्यादा अटैच थे ओल्ड बॉम्बे फिल्म से। ओल्ड बॉम्बे फिल्म्स मतलब दोनों को ही बॉलीवुड की पिक्चर्स एंड मूवीज़, गाने बहुत पसंद थे। तो यहाँ पे हमें बताया जा रहा है कि दोनों की बहुत बातचीत हुई दोनों की, और दोनों में काफ़ी सारी चीज़ें कॉमन थी, कॉमन चीज़ें पसंदीदा थी उनकी, इससे उनकी फ्रेंडशिप बढ़ी। Because of Shahid's condition, even the most trivial exchange had a special charge and urgency. Trivial का मतलब क्या होता है? The little value or importance. The inescapable poignance of talking about food and half-forgotten figures from the past with a man who himself was to be dying was multiplied. तो poignance मतलब क्या होता है? The quality of evoking the keen sense of sadness. तो यहाँ पे हमें अमिताभ घोष समझा रहे हैं, हमें बता रहे हैं कि शायद खुद एक डाइंग मैन था, उसे पता चल गया था कि उसकी डेथ होने वाली है कैंसर की वजह से। अब किसी को पता चल जाए कि मेरी डेथ होने वाली है और मैं सिर्फ इस पर्टिकुलर टाइम के लिए ज़िंदा हूँ, तो आप इमेजिन कर सकते हो वो इंसान क्या फील करेगा। वो तो ये सोचेगा कि कुछ लोग होते हैं जो रो रो के अपनी बची कुची लाइफ ख़त्म कर दें, लेकिन शाहिद जो थे वो बहुत एनर्जेटिक पर्सन थे, बहुत जॉली पर्सन थे। उन्होंने अपनी बची कुची लाइफ को बहुत अच्छे से जिया, फुल ऑफ लाइफ, हर दिन को उन्होंने एंजॉय किया। और वो कह रहे हैं कि हमने जो चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट मायने भी नहीं रखती थी, जैसे किशोर कुमार, रोगन जोश की डिश, रोशन आरा बेगम, ये सारी जो अनइम्पॉर्टेंट चीज़ें, इनको भी हम लोगों ने ऐसे पास्ट की सब चीज़ों को निकाला और बातें करी और ऐसा लग रहा था हम लोग फुल ऑफ लाइफ हो गए हैं। और हाफ फॉरगॉटन फिगर्स, यानी जो चीज़ें हमें आधी अधूरी चीज़ें याद भी नहीं है पास्ट के बारे में, वो सब चीज़ें हम लोगों ने उस कॉन्वर्जेशन में निकाली। और हमने वो डाइंग इंसान है, उसको पता है मेरी डेथ होने वाली, तो वो हर एक चीज़ को इंपॉर्टेंस दे रहा है, हर एक चीज़ को बात कर रहा है और फुली उसके बारे में विथ एनर्जी, एंथुजियाज्म के साथ उसके बारे में डिस्कस कर रहा है।
In this instance, by the knowledge that this man was also a poet who had achieved greatness, perhaps the only such that I shall ever know as a friend. तो वो कह रहा है कि ये सब चीज़ों से मुझे ये पता चलता है कि खुद आगा शाहिद अली एक बहुत ग्रेट पोएट है और उन्होंने बहुत ग्रेटनेस अचीव करी है, यानी बहुत फेमस इन्होंने बुक्स लिखी हैं, इन्होंने पोम्स लिखी हैं, इनको दुनिया जानती है। वो खुद अब मरने जा रहा है और मैं इसको एज अ फ्रेंड, मतलब वो खोना नहीं चाहते थे। कहीं ना कहीं अमिताभ घोष को बहुत दुख था। अब अमिताभ घोष एक दूसरा इंसिडेंस बताते हैं, वो बताते हैं one afternoon the writer Suketu Mehta who also lives in Brooklyn joined us for lunch. अब वैसे क्या होता था, अमिताभ और शाहिद लंच वंच के लिए जाते थे। अब एक और फेमस राइटर हैं जिनका नाम है Suketu Mehta, this is his picture which you could see on my left hand side. वो कह रहे हैं वो भी ब्रुकलिन में हमारी लोकेलिटी में रहते थे, तो एक दिन वो भी हमें लंच के लिए ज्वाइन करने आए। Together we hatched a plan for an adda. Hatched a plan यानी जब आप कोई सीक्रेट प्लान बनाते हो, और यहाँ पे एक हिंदी वर्ड यूज़ किया इन्होंने, बोला हम अपने अड्डा पे जा रहे थे एक सीक्रेट प्लान बना के। तो अड्डा क्या होता है? अड्डा एक वो जगह होती है, मतलब जब अब हम बोलते हैं अब दोस्त यार मिलेंगे हमारे अड्डे पे चलो, अपनी अपनी वही जगह पे चलो जहाँ मस्ती करते हैं, खाते पीते हैं, इंजॉय करते हैं। तो यहाँ पे वो बता रहे हैं अमिताभ घोष, वो कहते हैं कि हमने एक सीक्रेट प्लान बनाया। क्यों सीक्रेट प्लान बनाया? क्योंकि ये जो लोग हैं अमिताभ घोष, आगा शाहिद अली, सुकेतु मेहता, ये लोग बहुत फेमस पोएट्स हैं, फेमस राइटर्स हैं, और पब्लिकली इस तरीके से जाएंगे तो मीडिया वाले आ जाएंगे, जो जर्नलिस्ट आ जाएंगे, रिपोर्टर्स आ जाएंगे, तो हमेशा चुपचाप अपने अड्डा पे, अपनी सीक्रेट प्लेस पे जाके मिलते थे और लंच एंजॉय करते थे। By definition a gathering that has no agenda. तो ये बता रहे हैं कि मैं, सुकेतु मेहता और शाहिद अली, हमने एक सीक्रेट प्लान बनाया अपने अड्डा पे जाने का, और वो जो मीटिंग थी उसका कोई एजेंडा नहीं था, यानी कि उस मीटिंग का कोई पर्पस नहीं था, हम लोग किसी स्पेशल टॉपिक को डिस्कस करने के लिए नहीं मिल रहे थे, अदर देन कॉन्विवियलिटी, यानी हम सिर्फ फ्रेंडशिप के पर्पस पे लाइवली रहने के लिए, मस्त रहने के लिए, इंजॉय करने के लिए हमने बस वो प्लान बनाया था, कोई इंपॉर्टेंट डिस्कशन के लिए नहीं मिले हम सब। Shahid was enthusiastic and we began to meet regularly, और शाहिद को बहुत अच्छा लगने लगा हम सबसे मिलना, और फिर ये तीनों रेगुलरली मिलने लगे और एंजॉय करने लगे अपने अड्डा पे। From time to time other writers would join us. On one occasion a crew arrived with a television camera. तो ऐसे करके सुकेतु मेहता के बाद बहुत सारे दूसरे दूसरे राइटर्स भी इनको ज्वाइन करने लगे, और ये सारे लोग अपने अड्डा पे जाके मस्ती करते थे, लंच करते थे, एंजॉय करते थे। एक दिन कुछ मीडिया रिपोर्टर्स ने देख लिया और क्रू यानी ग्रुप ऑफ पीपल किसी न्यूज़ चैनल से आ गए और टेलीविजन कैमरा लेके, माइक लेके आ गए इनके इंटरव्यूज़ लेने के लिए। Shahid was not in the least bit put out. I am so shameless, I just love the camera. तो अब शाहिद यहाँ पे कैमरामैन को देख के क्या बोलता है कि मैं तो बहुत शेमलेस हूँ, मैं तो बहुत बेशरम हूँ, मुझे तो कैमरा बहुत पसंद है, आओ आओ मेरा इंटरव्यू लो, मुझे पसंद है।
तो इससे हमें ये पता चलता है कि जो शाहिद है वो कैमरा से डरते नहीं है, बहुत कॉन्फिडेंट है और बहुत मजाकिया है, बहुत जोवियल है, उनको हर चीज़ में मस्ती चाहिए, वो इस तरीके के पर्सन थे। Shahid had a sorcerer's ability to transmute the mundane into the magical. Sorceress का मतलब क्या होता है? Sorceress का मतलब a person who claims or is believed to have magical powers. एक ऐसा इंसान जिसके पास मैजिकल पावर्स हैं। ट्रांसम्यूट करना, चेंज the form, यानी किसी चीज़ को बदलना। मुंडेन का मतलब होता है लैकिंग इंटरेस्ट और एक्साइटमेंट या डल। तो यहाँ पे अमिताभ घोष बता रहे हैं कि जो आगा शाहिद अली थे उनमें ये सॉर्सरस एबिलिटी थी, यानी ये मैजिकल क्वालिटी थी कि वो किसी भी मुंडेन या किसी भी बोरिंग चीज़ जिसमें कोई इंटरेस्ट नहीं आ रहा हो लोगों को, उसको ट्रांसम्यूट कर सकते थे, यानी कि उसको क्या कर सकते थे, चेंज कर सकते थे किसी बहुत एक्साइटेड सिचुएशन में या किसी बहुत इंटरेस्टिंग सिचुएशन में, हैप्पी सिचुएशन में। तो बोरिंग सिचुएशन, डल सिचुएशन को वो बिल्कुल चेंज कर सकते थे हैप्पी सिचुएशन में अपनी बातों से। तो आगा शाहिद अली बोलते कि इनके अंदर ये क्वालिटी थी, इनकी सॉरी अमिताभ घोष ये बोलते थे कि इनके अंदर, शाहिद अली के अंदर ये क्वालिटी थी। Once I accompanied Iqbal, his brother, and Hina, his sister, on a trip to fetch him home from hospital. अब अमिताभ घोष यहाँ पे बताते हैं कि एक बार अमिताभ घोष इकबाल के साथ गए, जो कि आगा शाहिद अली के भाई हैं, और हिना जो कि उनकी बहन है, उनको हॉस्पिटल से रिसीव करने। ऑब्वियसली कुछ दिन वो हॉस्पिटल में होंगे आगा शाहिद अली, और अब डिस्चार्ज हो रहे होंगे हॉस्पिटल से, तो ये दोनों भाई बहन और अमिताभ घोष तीनों उनको वहाँ से रिसीव करने गए। This was on 21 May. By that time he had already been through several unsuccessful operations. तो बोल रहे हैं जिस दिन हम उसको हॉस्पिटल से लेने गए तो उस दिन 21 मई था, और उस दिन उस दिन तक, इस डेट तक उसके कई सारे ऑपरेशंस हो चुके थे। किसके? आगा शाहिद अली के, और वो सारे क्या रहे? अनसक्सेसफुल, किसी में भी कोई सक्सेस नहीं मिली उन्हें। Now he was back in hospital to undergo a surgical procedure that was intended to relieve the pressure on his brain. अब उन्हें फिर से हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया गया है एक सर्जिकल प्रोसीजर, यानी कई सारे ऑपरेशंस के लिए, ताकि उनके ब्रेन में जो प्रेशर लग रहा है, जो ये जो ट्यूमर हो गया ब्रेन में जो उनको प्रेशर दे रहा है, उससे उनको थोड़ा रिलीफ मिले, यानी थोड़ा रिलैक्स मिले। इस वजह से उनके काफ़ी सारे सर्जिकल ऑपरेशंस हो रहे थे। His head was shaved. अब आगा शाहिद अली का हेड जो है पूरा शेव कर दिया गया, यानी उनको पूरा टकला कर दिया गया है, क्योंकि उनके सर में कई सारी सर्जरीज करनी थी। And the shape of the tumour was visible upon his bare scalp. अब उसकी जो स्कैल्प थी, जो हेड था बिल्कुल बेयर था, बाल नहीं थे, और जो अंदर ट्यूमर था दिमाग में वो बाहर निकल के आ रहा था, और जो उसका शेप था वो ऊपर से उनके हेड पे दिख रहा था। अब Its edges outlined by a metal sutures. Sutures क्या होते हैं? अ स्टिच, टाके और row of stitches holding together the edges of a wound in a surgical incision. तो वो कह रहे थे कि उनके सर पे इस तरीके से ऐसे टाके लगे हुए थे जिसमें मेटल यानी लोहे के ऐसे स्टिचेस से उनका सर को इस तरीके से बंद करा गया, क्योंकि कई सारी सर्जरीज हुई तो उनको सर को भी इस तरीके से बंद किया गया। तो आप सोच सकते हैं कितना पेन के थ्रू वो गुजरे होंगे Agha Shahid Ali. When it was time to leave the ward, a blue uniformed hospital escort arrived with a wheelchair. तो अब उन जहाँ पे उनका ऑपरेशन हुआ, जिस रूम में, आईसीयू में, वहाँ से लेके उनको शिफ्ट करा जा रहा था नॉर्मल वार्ड में, यानी हॉस्पिटल के नॉर्मल रूम में। तो एक ब्लू यूनिफॉर्म पहन के हॉस्पिटल का एस्कॉर्ट यानी हेल्प करने के लिए उनको वार्ड बॉय आया, व्हील चेयर लेकर आया उनके पास। शाहिद वेव्ड हिम अवे, और शाहिद ने उनको वेव्ड हिम अवे यानी कि उसको दूर हटाया और बोला कि नहीं, व्हील चेयर हटाओ, मैं खुद चलूंगा, मैं स्ट्रांग हूँ। Declaring that he was strong enough to walk out of the hospital on his own. उसने बोला मैं खुद चल के चलूंगा, मुझे व्हील चेयर की ज़रूरत नहीं है। But he was groggier than he had thought and his knees buckled after no more than a few steps. Groggier यानी कि वीक एंड अनस्टेडी, आप इतने वीक हो गए हो क्योंकि आप बहुत बीमार हो। और बकल्ड यानी कि bend and give away under pressure और स्ट्रेन, जब आप झुक जाते हो। तो वो कह रहे हैं कि वो सिर्फ एक दो स्टेप्स ही चले थे, एक दो कदम ही चल पाए, लेकिन वो इतने वीक हो चुके थे अपनी बीमारी की वजह से कि वो अपनी नीज पे झुक के गिरने ही वाले थे बस, क्योंकि वो नहीं चल पा रहे थे। और जैसे ही वो गिरने वाले थे तो उनका जो भाई है Iqbal went running off to bring him back on the wheelchair while the rest of us stood in the corridor holding him upright. तो उनका भाई इकबाल भागते हुए जल्दी से उनको उठाया और व्हीलचेयर पे रखा, और बाकी सब लोगों ने उनको अच्छे से व्हीलचेयर पे पकड़ के रखा था ताकि वो गिरे ना। At that moment, leaning against the cheerless hospital wall, a kind of rapture descended on Shahid. Rapture का मतलब क्या है? The feeling of intense pleasure और joy, कोई मजाक की बात बेसिकली। डिसेंडेड यानी केम इन his mind, उनके दिमाग में आई। अब आप सोचिए इस सिचुएशन में जहाँ पे आगा शाहिद अली अभी अभी एक सर्जरी से बाहर निकले, उनके सर पे इतने स्टिचेस हैं, एक दो स्टेप्स ही मुश्किल से चल पा रहे हैं, व्हील चेयर पर उनको लोगों ने पकड़ के रखा हुआ है, कैंसर की बीमारी से गुजर रहे हैं। उस सिचुएशन में उनके दिमाग में उस वक्त एक मजाक आया, एक जोक आया उनके दिमाग में। अब आप सोचिए कि कितने फन लविंग इंसान थे। When the hospital orderly returned with the wheelchair, Shahid gave him a beaming smile and asked him where he was from. तो आगा शाहिद अली ने वो जो हॉस्पिटल का वार्ड बॉय था उसको एक बीमिंग स्माइल, ऐसे स्माइल दी, हैप्पी होकर बोला where are you from, कहाँ से हो तुम? वो कहता है इक्वेडर। मैं कहाँ से हूँ? इक्वेडर से हूँ। The man said. अब इक्वेडर क्या है? ये कंट्री है साउथ अमेरिका में। Now this is the map of South America और यहाँ पे आपका जगह है इक्वेडर जहाँ से वो वार्ड बॉय बिलोंग करता था।
And Shahid clapped his hands gleefully together and said, Spanish! He cried at the top of his voice. तो जैसे ही उन्होंने बताया, वार्ड बॉय ने बताया आगा शाहिद अली को कि मैं इक्वेडर नाम की जगह से बिलोंग करता हूँ, तो आगा शाहिद अली ने हैंड्स क्लैप करके बोले, स्पेनिश, तुम्हें स्पेनिश आती है मतलब? वाह, वो बहुत खुश हो गई सुन के। क्यों? क्योंकि आगा शाहिद अली को स्पेनिश सीखनी थी। I always wanted to learn Spanish. ये आई कौन है, कौन बोल रहा है ये? आगा शाहिद अली। वो कह रहे हैं मुझे हमेशा से स्पेनिश सीखनी थी, जस्ट टू रीड लॉका, क्योंकि मुझे लॉका की पोएम्स पढ़नी थी। अब लॉका कौन है? लॉका है Garcia Lorca, in Spanish most deeply appreciated and highly revered poet and dramatist. तो ये जो पिक्चर आप मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे देख रहे हैं, ये गार्शिया लॉका है। ये स्पेन के बहुत फेमस पोएट हैं और ड्रामेटिस्ट हैं, ड्रामाज बनाते हैं। तो इनकी बुक्स को और इनकी पोएम्स को अगर पढ़ना है तो ऑब्वियसली आपको स्पेनिश आना ज़रूरी है, क्योंकि पूरी स्पेनिश लैंग्वेज में लिखते हैं। तो आगा शाहिद अली की ड्रीम थी कि मुझे स्पेनिश लर्न करनी है ताकि मैं गार्शिया लोका की पोएम्स को और उनके काम को पढ़ सकूं। Shahid's gregariousness had no limit. Gregariousness यानी कि fond of the company of other people and socially, यानी कि उनको शाहिद को ना हंसी मजाक करना, लोगों से बातचीत करना, सोशल रहना बहुत अच्छा लगता था। तो वो कह रहे हैं कि शाहिद की ग्रेगेरियसनेस की कोई लिमिट ही नहीं थी। वो व्हीलचेयर पे बैठे बीमारी में, उस वक्त भी वो कहते हैं there was never an evening when there wasn't a party in his living room. तो वो कहते हैं कि मतलब शाहिद के घर पे हमेशा जब भी जाओ, कौन बोल रहा है? मिस्टर अमिताभ घोष कह रहे हैं कि शाहिद के घर पे जब भी जाओ हमेशा वहाँ पार्टी चलती रहती थी, क्योंकि वो इतने ग्रेगेरियस थे, इतने सोशल थे, उनको लोगों से मिलना बहुत अच्छा लगता था। I love it that so many people are here, he told me once. I love it that people come and there is always food. तो अमिताभ घोष बताते कि मुझे एक बार याद आ रहा है कि आगा शाहिद अली ने मुझसे कहा था कि मुझे बहुत अच्छा लगता है जब घर पे बहुत सारे लोग आते हैं मेरे यहाँ और उस वजह से बहुत सारा गुड फूड बनता है, क्योंकि हमेशा अच्छा अच्छा खाना बनता है, बहुत सारे लोग होते हैं, मेरे घर पे पार्टी हो रही होती है, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो ये कौन बता रहा है? ये अमिताभ घोष बता रहे हैं कि आगा शाहिद अली ने मुझसे एक बार ऐसा कहा था। I love this spirit of festivity, it means that I don't have time to be depressed. तो आगा शाहिद अली कह रहे हैं इसका मतलब ये है कि जब बहुत सारे लोग आपके घर आते हैं, बहुत अच्छा अच्छा खाना बन रहा है, तो वो स्पिरिट ऑफ फेस्टिविटी, ऐसा लग रहा है आपके घर कोई त्यौहार मन रहा है, कोई फेस्टिवल मन रहा है। और इसका ये मतलब है कि मेरे पास डिप्रेस रहने का, यानी कि अपनी बीमारी की वजह से दुख मनाने का कोई टाइम ही नहीं है, क्योंकि मैं हर टाइम अपने दोस्तों के साथ अच्छा खाना खा के स्पेंड कर रहा हूँ।
His apartment was a spacious and airy split level on the 7th floor of a newly renovated building. तो बता रहे हैं कि जिस अपार्टमेंट में आगा शाहिद अली रहते थे बहुत स्पेशियस था, यानी काफ़ी बड़ा था, काफ़ी स्पेस थी वहाँ पे, और एरी था। क्यों? क्यों एरी यानी बहुत हवा आती थी। क्यों? क्योंकि वो 7th floor पे, 7वीं मंजिल पे रहते थे, तो बहुत अच्छी हवा आती थी वहाँ पे। और वो जिस बिल्डिंग में रहते थे वो न्यूली रेनोवेटेड थी, यानी नई नई अभी बनाई गई थी। There was a cavernous study on the top floor and a wide terrace that provided a magnificent view of the Manhattan skyline across the East River. Cavernous का मतलब क्या होता है? Huge, vast, बहुत जगह जो बड़ी सी स्पेशियस जगह है। तो वो कहते हैं कि उनके घर में एक स्टडी रूम था जो बहुत कैवर्नस था, यानी कि बहुत बड़ा था, बहुत स्पेशियस था और टॉप फ्लोर पे था। और बताते कि वहाँ से उनकी टेरेस से, उनकी छत से क्या दिखता था, बहुत शानदार ये मैनहट्टन का व्यू दिखता था। जो मैनहट्टन की जो बिल्डिंग्स है और वहाँ पे बहुत बढ़िया लाइट्स रहती थी रात में, तो बहुत ग्लो करता हुआ दिखता था। और नीचे ये जो रिवर दिख रही है आपको, ईस्ट रिवर, वो लगी हुई थी वहीं से, उसके पास ही जॉइंट थी। तो वो कह रहे थे कि इतना इतना शानदार व्यू उनकी स्टडी रूम की विंडो से दिखता था। Shahid loved this view of the Brooklyn waterfront slipping like a ghat into the East River under the glittering lights of Manhattan. तो वो बोल रहे हैं कि शायद कोई जो व्यू था अपने घर से देखता था, जो विंडो से, वो उनको बहुत पसंद था, क्योंकि यहाँ पे ग्लिटरिंग लाइट्स, रात होते ही यहाँ पे शाम में ही लाइट्स वगैरह ऑन हो जाती थी और सामने से ही जो रिवर, ईस्ट रिवर जो बह रही थी, उनको ये जो व्यू था ये बहुत अच्छा लगता था। The journey from the foyer of Shahid's building to the door was a voyage between continents. On the way up, the rich fragrance of Rogan Josh and Haak would invade the door, grey interior of the elevator. तो यहाँ पे foyer का मतलब क्या है? The entrance of the hall. जब भी आप किसी जगह में एंटर होते हो तो उसका जो एंट्रेंस होती है उसे हम कहते हैं foyer। तो अमिताभ घोष कहते हैं जब भी हम आगा शाहिद अली की बिल्डिंग में एंटर करते थे, जो उसका एंट्रेंस था, जो foyer area था, वहाँ से लेके शाहिद के घर के डोर तक, दरवाजे तक जब तक पहुँचो तो वो समझो एक वॉयेज यानी एक जर्नी जैसा लगता था कि हमने बिल्डिंग से लेके उसके घर तक एक जर्नी कर दी है। और कैसी जर्नी, दो कॉन्टिनेंट्स के बीच में, कि एक कॉन्टिनेंट से आप दूसरे कॉन्टिनेंट चले गए हो। On the way up the rich fragrance of Rogan Josh, क्यों? क्योंकि आप एक डिफरेंट कॉन्टिनेंट में थे, वो लोग एक दूसरी जगह थे, और जैसे ही आप उसके घर के दरवाजे तक पहुंचते हो आपको रोगन जोश और हाक, हाक यानी कि ऐसा साग होता है, ग्रीन स्पिनच का, पालक का ऐसे साग सूप टाइप का बनता है, उसे हम कश्मीरी डिश होती है, इसे हम हाक कहते हैं, कश्मीरी हाक। तो कहते हैं ऐसा लगता है हम किसी दूसरे कॉन्टिनेंट में पहुंच गए, क्योंकि उसके घर के दरवाजे के बाहर रोगन जोश की फ्रेगनेंस आने लगती है, हाक की फ्रेगनेंस आने लगती है, तो लगता है कि हम कहीं और ही पहुंच गए।
इन्वेड यानी ऑक्यूपाई the door, door यानी अनफ्रेंडली, पूरी जगह को जो खुशबू थी वो ऑक्यूपाई कर लेती थी और अनफ्रेंडली स्मेल आती थी। किसकी? हींग की। Grey interior of the elevator, और जो उसकी लिफ्ट थी, एलिवेटर थी उसकी बिल्डिंग में, पूरा उसका इंटीरियर ग्रे कलर का था। Against the background of the songs and voices that were always echoing out of his apartment. तो वो कहते हैं कि जब भी हम एलिवेटर में यानी लिफ्ट में होते ही थे, हमें उसके अपार्टमेंट के बाहर से, उसकी घर के बाहर से हमेशा गाने बजानों की आवाज़ें आती रहती थी, क्योंकि लोग हमेशा वहाँ होते थे, मस्ती करते थे, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स प्ले करते थे और इन्जॉय करते रहते थे उसके घर पे। Even the ringing of the door bell had an oddly musical sound. तो अमिताभ कहते हैं कि इनफैक्ट उसके घर की जो डोर बेल थी, जो घंटी थी, जब भी वो बजाते थे उसका भी एक अजीब सा म्यूजिकल साउंड था जो जिसपे सब हमेशा हंसते थे। Suddenly Shahid would appear, flinging open the door, realizing a great cloud of hing into the frosty New York air. तो वो कहते हैं जैसे ही गेट खुलता था उसके घर का, न्यूयॉर्क की फ्रॉस्टी एयर, इतनी ठंड होती थी वहाँ पे, उसमें ऐसा हींग की खुशबू फैल जाती थी। हींग क्या होता है? एसोफेटिडा, एक तरीके का मसाला होता है, एक तरीके का पाउडर जैसा सब्सटेंस होता है जो इंडियन कुकिंग में यूज़ होता है। तो कहते थे कि वो हींग की खुशबू पूरी जगह फैल जाती थी न्यूयॉर्क की चिल्ड फ्रॉस्टी एयर में। Oh how nice, he would cry, clapping his hands, how nice that you have come to see your little Moslem. अब मॉस्लिम का मतलब यहाँ पे वो एक्सेंट है उनका, मॉस्लिम का मतलब यहाँ पे मुस्लिम, मुस्लिम रिलीजन। तो वो मजाक मस्ती में कहते थे, ओ वाह मुझे बड़ी खुशी हुई आप यहाँ आए मेरे घर में अपने मुस्लिम दोस्त को देखने। मुस्लिम यानी मुस्लिम दोस्त, उनका एक्सेंट इस तरीके से था। Invariably there had been some half dozen or more people gathered inside. तो जैसे ही अमिताभ घोष बताते हैं कि हम उसके घर में घुसते थे, अंदर हाफ अ डजन, काफ़ी मतलब 10-12 लोग तो हमेशा होते ही थे, जिसमें बहुत सारे पोएट्स होते थे, आगा शाहिद अली के स्टूडेंट्स होते थे, राइटर्स बैठे रहते थे, उसके रिलेटिव्स बैठे रहते थे। And in the kitchen someone would always be cooking or making tea, और किचन में कोई ना कोई ज़रूर होता था जो खाना या चाय बना रहा होता था उसके घर में। Almost to the very end, even as his life was being consumed by the disease, he was the center of a perpetual carnival. Perpetual मतलब never ending, forever, जो हमेशा चलता रहता है। तो अमिताभ कहते हैं कि उसको पता चल गया था उसकी डेथ होने वाली है और वो मरने वाला है। उसके बाद भी कंटिन्यूसली फॉर एवर घर पे ऐसा लगता था उसके घर पे कार्निवल, एक मेला चल रहा है जब बहुत सारे लोग हैं, मस्ती कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, बढ़िया बढ़िया खाना बन रहा है, रोगन जोश, हाक खा रहे हैं, सब खा रहे हैं ये लोग।
An endless mela of talk, laughter, food and coarse poetry. और घर पे सब पोएट्री गा रहे हैं, कविताएं गा रहे हैं एक दूसरे को, तो उसके घर पे ये मस्ती मेला जैसे चलती रहती थी। No matter how many people there were, Shahid was never so distracted as to lose track of the progress of the evening's meal. Now, एक क्वालिटी आगा शाहिद अली की जो है वो ये है कि आगा शाहिद अली बहुत सुपर्ब कुक थे। उनको खाना बनाना बहुत अच्छा लगता था एंड उनको सारी रेसिपीज़ लोगों को अपनी बताना अच्छा लगता था। तो वो बता रहे हैं अमिताभ घोष की भले ही आगा शाहिद अली के घर में कितनी पार्टी चल रही हो, कितने ही लोग घर में बैठे हैं, वो हमेशा ध्यान रखते थे कि किचन में क्या बन रहा है और जो भी बन रहा है वो परफेक्ट बने, उसमें कोई गलती ना हो। From time to time he would interrupt himself to shout directions to whoever was in the kitchen. Yes, now add the dahi now. तो भले ही वो बाहर लिविंग एरिया में सब गेस्ट के साथ बैठे हुए हैं, बातें कर रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं, बीच बीच में से वहीं से सबको बोलते थे एक मिनट एक मिनट, वहीं से चिल्लाते थे किचन में जो भी होता था उसको बोलते थे हाँ हाँ ठीक है ठीक है, अब इसमें दही मिलाओ, अब इसमें ये ऐड करो, अब वो डालो। तो इंस्ट्रक्शंस कंटिन्यूसली देते थे क्योंकि उनको खाना हमेशा परफेक्ट चाहिए रहता था। Even when his eyesight was falling, he could tell from the smell alone exactly which stage the Rogan Josh had reached. And when the things went exactly as they should, he would sniff the air and cry out loud, आह खाना का क्या महक है। तो जब उनकी आईसाइट गिरने लगी, यानी कि जब कैंसर की वजह से उनकी आंखों की रोशनी थोड़ी कम होने लगी, तो उनको दिखाई नहीं देता था कि कैसे डलना है, क्या चीज़ें डलनी है खाने में। सिर्फ जो खाने की स्मेल होती थी, किस स्टेज पे खाना पहुंचा है वो स्मेल से बताते थे कि अच्छा ओके अब इसमें ये डलना है, अब इसमें ये डलना है। तो खाने की स्मेल से वो बता सकते थे कि खाना किस स्टेज तक कुक हो चुका है। और फिर जब खाना अच्छे से बन जाता था, जब खाने की बहुत अच्छी खुशबू हो जाती थी, तो वो हवा ऐसे लेते थे और वो कहते थे आह खाना क्या बढ़िया बना है, कितना अच्छा खाने का महक है, क्या खुशबू है। तो इस तरीके से वो करते थे। तो रोगन जोश बेसिकली उनकी फेवरेट डिश थी and this is a Kashmiri dish basically. Shahid was legendary for the prowess in the kitchen. Legendary यानी कि फेमस, प्रोवेस यानी कि स्किल और expert in a particular activity और फील्ड। तो वो बता रहे हैं कि शाहिद बहुत फेमस था क्योंकि किचन के कामों में बहुत प्रोवेस था, यानी एक्सपर्ट था। उसको खाना बनाना और किस चीज़ में क्या डालना है क्या नहीं डालना है, इस चीज़ के लिए बहुत एक्सपर्ट था, उसकी स्किल थी ये। Frequently spending days over the planning and preparation of a dinner party, it was through one such party given while he was in Arizona. तो जब भी वो अपने घर पे कोई पार्टी प्लान करते थे उसके कुछ दिन पहले से तो वो प्रिपरेशन स्टार्ट करने लग जाते थे कि ऐसे तैयारी करनी है वैसे करनी है, तो हर चीज़ में वो बहुत पर्टिकुलर थे।
और इसी तरीके की एक पार्टी उन्होंने एरिजोना जगह पर भी दी थी। That he met James Merrill the poet who was to radically alter the direction of his poetry. तो ये जो पूरा मैप है ये यूएसए का मैप है और यहाँ पे ये जगह है एरिजोना। तो वो बता रहे हैं कि जब आगा शाहिद अली एरिजोना में थे वहाँ पे भी उन्होंने ऐसी एक डिनर पार्टी दी हुई थी और वहाँ पे वो किसको मिले, जेम्स मेरिल नाम के फेमस पोएट से मिले। और इनसे मिलने के बाद उनकी लाइफ चेंज हो गई क्योंकि जेम्स मेरिल की जो पोएट्रीज हैं उसका काफ़ी इन्फ्लुएंस पड़ा आगा शाहिद अली की पोएट्रीज पे। जेम्स मेरिल से मिलने के बाद ही it was after this encounter that he began to experiment with strict metrical patterns and verse forms. Metrical यानी कि relating to और compose in a poetic meter. James Merrill की पोएट्रीज पढ़ने के बाद ही उनकी पोएम्स लिखने के स्टाइल में काफ़ी चेंज आया और पॉजिटिव चेंज आया। वो काफ़ी मेट्रिकल पैटर्न्स और वर्स फॉर्म्स में लिखते थे, यानी कि पैराग्राफ्स फॉर्म्स में काफ़ी चेंजेस करे उन्होंने अपनी पोएट्री लिखने के स्टाइल में। No one had a greater influence on Shahid's poetry than James Merrill. Indeed, in the poem in which the most explicitly prefigured his own death, I dream I am at the ghat of the only world, he awarded to envoy to Merrill. तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि आगा शाहिद अली की जो पोएट्रीज उसके ऊपर सबसे इम्पॉर्टेंट डिफरेंस किसका आया, जेम्स मेरिल का, क्योंकि जेम्स मेरिल की पोएट्रीज पढ़ के उन्होंने अपना पोएम्स लिखने का जो स्टाइल है वो काफ़ी चेंज किया। और उन्होंने प्रीफिगर्ड यानी पहले से ही उनको इंडिकेशन मिल गया था, पहले से ही उनको किसी चीज़ के बारे में शायद पता चल गया था अपनी डेथ के बारे में, और इसी डेथ के बारे में उन्होंने अपनी पोम में जिक्र किया है, I dream I am at the ghat of the only world. तो ये जो पोम उन्होंने लिखी है आगा शाहिद अली ने, I dream I am at the ghat of the only world, इसमें उन्होंने शायद कुछ अपनी डेथ के बारे में भी जिक्र किया, तो शायद उन्हें पहले से ही पता चल गया था, उन्हें इंट्यूशन आ गया था अपनी डेथ के बारे में। एनवॉय का मतलब क्या होता है, मैसेंजर और representative, specially one on a diplomatic vision. तो वो कहते हैं कि शाहिद को उन्होंने क्या बोला जेम्स मेरिल ने, Shahid hush, this is me James, the loved one always leaves. तो इस तरीके के उन्होंने मैसेजेस एक दूसरे से एक्सचेंज किए। और आज मैं आपके लिए यहाँ पर लाई हूँ स्नैपशॉट्स बुक के 6 chapter the Ghat of the only world का पार्ट 2। अगर आपने पार्ट 1 का वीडियो देखा होगा तो आपको पता चला होगा कि हमने उसमें क्या कवर किया है। हमने उसमें एक्सप्लेनेशन कवर किया है, थोड़ा बहुत चैप्टर का ओवरव्यू कवर किया है। मैं आपको एक छोटा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे देती हूँ जितना भी हमने पार्ट 1 में कवर किया है। उसमें हमने देखा कि आगा शाहिद अली जो कि फ्रेंड हैं किसके, अमिताभ घोष के, वो उन्हें बताते हैं अमिताभ को कि उनको ब्रेन ट्यूमर हो गया और उनकी डेथ होने वाली है, और वो रिक्वेस्ट करते हैं कि तुम मेरे लिए कोई किताब लिखना मेरी डेथ के बाद। पहले तो अमिताभ थोड़ा रेजिस्ट करते हैं, बट फिर उन्होंने उसकी बात मान ली। और फिर उसके बाद वो क्या करने लगे अमिताभ घोष, सारी चीज़ों के रिकॉर्ड बनाने लगे और सब चीज़ें ऑब्जर्व करने लगे शाहिद अली के बारे में, ताकि वो उनके बारे में उनकी डेथ के बाद लिख पाए। तो उन्होंने काफ़ी सारे इंस्टेंसेस नोट किए और उसमें हम लोगों ने मेंशन करे हैं पार्ट 1 वीडियो में। ऑल्सो पार्ट 1 के एंड में हमने जहाँ एंड किया है वो मैं आपको बता देती हूँ कि जो आगा शाहिद अली हैं उनको पार्टीज़ देना, लोगों को घर पे बुलाना, खाना खिलाना बहुत अच्छा लगता है। तो एरिजोना नाम की एक जगह पर उन्होंने एक ऐसी ही पार्टी दी थी जहाँ पे उन्हें जेम्स मेरिल नाम के फेमस पोएट मिले थे और इन्हीं के मिलने के बाद उनकी पोइट्रीज़ में काफ़ी ज़्यादा चेंज आया था, क्योंकि जेम्स मेरिल की पोइट्रीज़ ने इन्फ्लुएंस करा था आगा शाहिद अली की पोइट्रीज़ को। सो अब आगे बढ़ते हैं, आगे क्या हुआ उसमें। Shahid placed great store on authenticity and exactitude in cooking and would tolerate no deviation from traditional methods and recipes. तो अब यहाँ पे शाहिद की कुकिंग के बारे में बात हो रही है, क्योंकि शाहिद को कुकिंग का बहुत शौक था और वो बहुत अच्छे कुक भी थे। Just a second. Exactitude का क्या मतलब होता है? The quality of being very accurate and careful. तो यहाँ अमिताभ घोष बता रहे हैं कि शाहिद जो थे बहुत एग्जैक्टिट्यूड थे, यानी उनको हर चीज़ खाने के में परफेक्ट चाहिए, सारे मसाले, सारा जो रेसिपी था सब परफेक्ट चाहिए उनको। For those who took shortcuts he had only pity. तो वो कहते हैं कि जो लोग खाना बनाते वक्त शॉर्टकट ले लेते हैं ना, आगा शाहिद अली को सिर्फ उनमें पिटी आती है, यानी सिर्फ दया आती है कि ये लोग कैसे कर सकते हैं, खाना बनाते वक्त कोई कैसे शॉर्टकट ले सकता है। He had a special passion for food for his region and variant of it in particular Kashmiri food in the Pandit style. तो ये सब हमें पता ही है कि जो आगा शाहिद अली हैं वो कश्मीर से बिलोंग करते हैं और अब यूएसए में फाइनली सेटल हो गए हैं, लेकिन अपने कश्मीरी रूट से बहुत ज़्यादा वो कनेक्टेड है और बहुत ज़्यादा जॉइंड है। तो बता रहे हैं कि अपने रीजन जो जहाँ से वो आते हैं कश्मीर से, वहाँ से वो अपना फूड का पैशन लाए हैं और उनको कश्मीरी फूड पंडित स्टाइल में बहुत पसंद है। तो ये हम सबको ही पता है कि कश्मीर में पंडित्स जो थे, कश्मीरी पंडित्स रहते थे और कश्मीर में बहुत ज़्यादा वायलेंस भी था। क्यों? क्योंकि कश्मीर में जितने भी मुस्लिम्स थे या जितने भी दूसरी कम्युनिटी के लोग थे, उन्होंने कश्मीरी पंडित्स को रातों रात कश्मीर से बाहर निकाला। उनके दरवाज़ों पर लिख दिया था कि अगर आपने रातों रात अपना घर नहीं छोड़ा, कश्मीर छोड़ के नहीं गए, तो सुबह आपकी वो लोग they will come and kill you, आपको मार डालेंगे। एंड रातों रात कश्मीरी पंडित्स ने अपनी जो कश्मीर की वैली थी वो छोड़ दिए। तो ये वायलेंस काफ़ी कश्मीर में होता था, जिस वजह से उनको लगता था आगा शाहिद अली को कि जो पंडित स्टाइल है कश्मीरी फूड बनाने का, वो कहीं एक्सटिंक्ट ना हो जाए हमारी कश्मीर की वैली से।
I asked him once why he was so important to him and explained that it was because of recurrent dream in which all the Pandits had vanished from the valley of Kashmir and their food had been extinct. Recurrent यानी which comes again and again. तो यहाँ पे अमिताभ घोष ने एक बार आगा शाहिद अली से पूछा कि तुम बार बार हर चीज़ में कश्मीरी फूड, अपनी पोइट्रीज में भी कश्मीर के बारे में हमेशा लिखते हो, ऐसा क्यों? तो आगा शाहिद अली ने बताया कि मेरे को एक ड्रीम बार बार आता है, रिकरेंट ड्रीम है मेरा, कि जितने भी कश्मीरी पंडित्स हैं उन्होंने कश्मीर की वैली छोड़ दी है और जिस वजह से जो कश्मीर में जो कश्मीरी फूड है पंडित स्टाइल में वो एक्सटिंक्ट हो गया कश्मीर की वैली से, यानी ख़त्म हो गया है। वहाँ पे कश्मीरी पंडित स्टाइल फूड का कोई नामो निशान ही नहीं रहा। And this was a nightmare, और ये एक बुरा सपना था जो हमेशा डराता था, उनको हॉन्ट करता था, आगा शाहिद अली को हमेशा आता था। He returned to it again and again and his conversation and his poetry. और इसी वजह से अपनी कॉन्वर्सेशन में लोगों से जो भी वो बात करते थे, अपनी पोइट्रीज लिखते थे, खाने में हर जगह वो कश्मीर का जिक्र ज़रूर करते थे। कौन? आगा शाहिद अली। और इसी के बाद उन्होंने कुछ यहाँ पे अपनी पोइट्री की लाइंस बताई हैं। At a certain point I lost track of you. You needed me, you needed to perfect me. In your absence you polished me into the enemy. Your history gets in the way of my memory. I am everything you lost, your perfect enemy. Your memory gets in the way of my memory. There is nothing to forgive, you won't forgive me. I hid my pain, even from myself. I revealed my pain only to myself. There's nothing to forgive, you won't forgive me. If only somehow you could have been mine, what would not have been possible in the world? तो ये कुछ लाइंस है जो उनकी पोइट्रीज की और जो उन्होंने हमको यहाँ पर बताई हैं। अब वापस हम हमारे चैप्टर पे कंटिन्यू करते हैं। Once in a conversation he told me that he also loved Bengali food. I protested, but Shahid, you've never been to Calcutta. उस ज़माने में कैलकाटा को, अभी जो कोलकाता है उस ज़माने में कोलकाता को कैलकाटा कहा जाता था। तो अब यहाँ पे एक दूसरा इंस्टेंस बता रहे हैं अमिताभ घोष हमें शाहिद के बारे में और कहते हैं कि एक बार शाहिद बोलता है मुझसे कि I love Bengali food, मुझे तो बंगाली फूड बहुत पसंद है। तो अमिताभ कहते हैं पर तुम तो कभी कैलकाटा गए नहीं, कैलकाटा कहाँ है? बंगाल में, तुम तो गए नहीं, फिर तुम्हें बंगाली फूड के बारे में कैसे पता और कैसे तुम्हें अच्छा लगता है? No, he said, but we had friends who used to bring us that food. When you ate it, you could see that there were so many things that you don't know about everywhere in the country. तो आगा बोलते हैं, आगा शाहिद अली, कि नहीं मैं कभी बंगाल नहीं गया, पर मेरे बहुत सारे बंगाल के फ्रेंड्स हैं जो मुझे बंगाली फूड खिलाते हैं और जब मैं वो फूड खाता हूँ तो मुझे पता चलता है कि हमें हमारी कंट्री की कितनी सारी चीज़ें पता ही नहीं है कि बंगाल का फूड ऐसा होता है, इसमें ये सारी चीज़ें डलती हैं। मुझे तो सिर्फ कश्मीर का पता है और थोड़ा बहुत वेस्टर्न फूड मैं खाता हूँ क्योंकि मैं फॉरेन कंट्री में रहता हूँ। तो जब मैं बंगाली फूड खाता हूँ या मैं कहीं दूसरी चीज़ की जगह खाता हूँ फूड, तो मुझे पता चलता है हमें तो कुछ पता ही नहीं है अपनी कंट्री के बारे में।
What I say is, why can't you be happy with the cuisines and the clothes and the music and all these wonderful things? तो अमिताभ आगा शाहिद अली से कहते हैं कि तुम अपने कल्चर के म्यूज़िक, अपने कल्चर के फूड, अपने ही कल्चर के जो क्लोथ्स हैं, अपने कल्चर के लोगों के साथ खुश क्यों नहीं रहते हो? तुम्हें अलग अलग कल्चर्स के खाने की क्या ज़रूरत है? He paused and added softly, at least here we have been able to make a space where we all can come together because of the good things. तो आगा शाहिद अली अमिताभ की इस बात को सुन के 2 मिनट का पॉज लेते हैं और फिर कहते हैं कि एटलीस्ट कम से कम यहाँ पे इस फॉरेन कंट्री में जो अलग अलग कल्चर्स के इंडियन लोग यहाँ पे हैं, हम सब मिलते हैं एक जगह पे और पीसफुली एक दूसरे का खाना खाते हैं, एक दूसरे की कंपनी एंजॉय करते हैं और मस्ती करते हैं, कितना एंजॉय करते हैं। यहाँ पे का मतलब क्या है, क्योंकि जहाँ से वो आए हैं कश्मीर से, वहाँ बहुत ज़्यादा वायलेंस है, हिंदू मुस्लिम कास्ट इन सब के ऊपर बहुत ज़्यादा वायलेंस चलता है वहाँ पे। तो वो कहते हैं वहाँ तो सब पॉसिबल नहीं है, एटलीस्ट यहाँ पे फॉरेन कंट्री में तो हम जो दूसरे कल्चर्स के लोग रहते हैं यहाँ पे तो एक साथ मिलके हम खा सकते हैं, यहाँ पे तो पीस है, यहाँ पे तो सुकून है। Of the many good things in which he took pleasure, none was more dear to him than the music of Begum Akhtar. He had met the great ghazal singer when he was in his teens through a friend, and she had become an abiding presence and influence in his life. Abiding का मतलब क्या होता है? A memory lasting a long time. Abiding का मतलब जो मेमोरी आप कभी भूलते नहीं हो, आपको हमेशा याद रहती है उस चीज़ के बारे में। तो यहाँ पे अमिताभ हमें बताते हैं कि बहुत सारी गुड थिंग्स जो आगा शाहिद अली को पसंद थी, उसमें से एक और चीज़ थी जिसको वो पसंद थी, चीज़ पसंद थी, वो था म्यूज़िक ऑफ बेगम अख्तर। ये बेगम अख्तर थी और ये म्यूजिशियन थी, गाना गाती थी और गज़ल सिंगर थी, गज़लें गाती थी। तो इनका जो काम था, इनकी जो गज़ल्स थी वो आगा शाहिद अली को बहुत पसंद थी और इनका बहुत, और वो जब अपने टीन्स में थे, यानी 13-14 ईयर्स के जब वो थे, तब वो एक फ्रेंड के थ्रू बेगम अख्तर से मिले भी थे आगा शाहिद अली। और वो बताते हैं कि इनका जो मिलना और इनकी जो गज़ल से इनका काफ़ी इम्प्रेशन पड़ा था आगा शाहिद अली के ऊपर भी, और आज तक उनको वो ये मेमोरी याद थी बेगम अख्तर के बारे में। Shahid had fond of stories about her sharpness in repartee. Now repartee का मतलब क्या होता है? A conversation or speech by which quick witty comments or replies in a comic way. अब जब कोई इंसान बहुत विटी होता है, इसका मतलब होता है कि वो बहुत हाजिर जवाबी है और जब वो जवाब देता है बहुत ह्यूमरस, बहुत हंसी मजाक वाले जवाब देता है और बहुत शार्प जवाब देता है, यानी कि खटाक से जवाब दिया और हर सवाल का उनके पास जवाब है। That means the person is witty, यानी रिपार्टी है वो। रिपार्टी उसको इस इस क्वालिटी को हम रिपार्टी क्वालिटी कहते हैं अगर आप विटी हो तो, यानी हाजिर जवाबी, बहुत ह्यूमरस स्टाइल में जवाब देना, हाँ हाँ तो ठीक है ना, इस तरीके से। तो ये सारे जो विटी कॉन्वर्सेशंस होती हैं, ये बेगम अख्तर थी इस टाइप की। तो वो बताते हैं हमको अमिताभ कि शाहिद के पास फंड ऑफ स्टोरीज थी about her sharpness and repartee, यानी आगा शाहिद अली के पास बेगम अख्तर के बारे में कई सारी रिपार्टी से रिलेटेड कहानियाँ थी, क्योंकि बेगम अख्तर जो थी बहुत विटी थी, यानी हाजिर जवाबी थी, फटाक से एक जवाब दिया और हंसी मजाक वाला ऐसा जवाब कि मतलब माहौल बन गया इस टाइप से। तो शाहिद अली को उनकी इन सब स्टोरीज के बारे में पता था। Shahid was himself no mean practitioner of repartee. तो वो बोल रहे हैं कि शाहिद कभी रिपार्टी का प्रैक्टिशनर नहीं था, यानी कि वो कभी हाजिर जवाबी नहीं था कि खटाक से जवाब दिया और ह्यूमरस सा आंसर निकला, वो खुद कभी ऐसा नहीं था। On one famous occasion at Barcelona airport, he was stopped by a security guard just as he was about to board a plane. तो एक और इंसिडेंस यहाँ पे अमिताभ हमको शाहिद के बारे में बता रहे हैं, बताते कि एक बार बार्सिलोना एयरपोर्ट पे क्या हुआ था कि एक सिक्योरिटी गार्ड ने शाहिद को स्टॉप किया जैसे ही वो प्लेन पे बोर्ड करने वाले थे या जाने वाले थे। The guard, वो जो गार्ड थी वो वुमन थी, एक औरत थी। उसने पूछा what do you do, क्या करते हो तुम? तो उसने बोला I am a poet. Shahid answer, उसने बताया कि मैं पोएट हूँ। What were you doing in Spain? तो उसने बोला तुम स्पेन में क्या कर रहे हो? गार्ड ने पूछा। Writing poetry. तो उसने खटक से जवाब दिया मैं तो पोएट्री लिख रहा हूँ। तो no matter what the question, Shahid worked poetry into his answers. तो बताते हैं कि किसी का भी कोई भी जवाब पूछा जाए शाहिद से, उसके आंसर्स में हमेशा poetry, lyrical, rhyme, rhythmic form रहता ही था। Finally the exasperated woman asked, exasperated का मतलब क्या है? इरिटेट। अब वुमन बहुत इरिटेट हो गई, उसने पूछा are you carrying anything that could be dangerous to the other passengers? तो उसने शाहिद से पूछा क्या तुम कुछ ऐसा कैरी कर रहे हो जो दूसरे पैसेंजर्स के लिए डेंजरस हो सकता है प्लेन में? At this Shahid clapped a hand on his chest and cried only my heart. तो इस पे शाहिद ने अपना हैंड अपने चेस्ट पे ऐसे क्लैप किया और कहा ओनली my heart, मैं सिर्फ अपना दिल अपने साथ लेके चलता हूँ और कोई ऐसी चीज़ नहीं लेके चलता हूँ जिससे किसी को तकलीफ हो। तो वो अपनी बातों में हमेशा पोम्स और बहुत डीप डीप बातें बोल जाते थे लोगों को। This was one of the great Wildean moments and it was to the occasion of the poem Barcelona Airport. अब विल्डियन का मतलब यहाँ क्या है? विल्डियन का मतलब यहाँ है रिलेटेड टू ऑस्कर वाइल्ड और his work specially being witty. तो ऑस्कर वाइल्ड एक पोएट थे, बहुत फेमस थे, जिनकी पिक्चर आप यहाँ देख सकते हो। ये फिल्म्स में भी इन्होंने कई काम किया है और ये बहुत ऐसी पर्सनालिटी थी जो बहुत विटी थी, यानी बहुत हाजिर जवाबी थी। इनको सडनली एक किसी भी जवाब का आप क्वेश्चन का आप आंसर पूछो, फटाफट जवाब देंगे और विटी क्वेश्चन यानी बहुत खटाक से आंसर दिया एंड बहुत ह्यूमरस, बहुत मजाकिया आंसर वो होता था।
तो ये वो बोल रहे हैं कि जो ये बार्सिलोना एयरपोर्ट पे शाहिद ने गार्ड से बोला कि ओनली my heart, ये तो विल्डियन मोमेंट हो गया ना, ऑस्कर वाइल्ड से कंपेयर करके बोल दिया कि वो ऐसा मोमेंट हो गया कि जैसा ऑस्कर वाइल्ड है इतना विटी, वैसा उसने यहाँ पे विटी बना। वो विटी था नहीं शायद, लेकिन जिस तरीके से उसने जवाब दिया उसने रिपार्टी यहाँ पे प्रैक्टिस करी। He treasured these moments. I long for people to give me an opportunity to answer questions. तो वो इन सारे मोमेंट्स को ट्रेजर करके यानी याद करके अपने दिल में रख लेता था शायद, और कहता था कि I long, long मतलब I wait, मैं वेट करता हूँ कि लोग मुझसे इस तरीके के क्वेश्चंस पूछें और मैं बढ़िया से उन्हें आंसर्स दूँ। He told me once, ऐसा उन्होंने बताया था अमिताभ को इस बारे में। अब यहाँ पे एक दूसरा इंसिडेंस आता है कि on 7 May I had good fortune to be with him when one such opportunity presented itself. तो अमिताभ बताते हैं कि 7 मई को एक मुझे अपॉर्चुनिटी मिली कि मैं शाहिद अली के साथ जाऊं एक जगह पर जहाँ पे वो पढ़ाते हैं और देखूं कि वो किस तरीके के इंसान हैं और लोग कितना पसंद करते हैं आगा शाहिद अली को। Shahid was teaching at Manhattan's Baruch College in spring semester of 2000 and this was to be his last class. Indeed the last he was ever to teach. तो बताते हैं कि एक दिन 7 मई को अपनी लास्ट क्लास कंडक्ट करने गए थे मैनहट्टन बारुच कॉलेज में शायद। तो वहाँ पे साथ में अमिताभ भी गए उनके, और वो बेसिकली उनकी सीरियसली लास्ट क्लास ही थी क्योंकि उसके बाद वो पढ़ाई नहीं पाए और उनकी डेथ हो गई थी। तो इससे हमें क्या पता चलता है? इससे हमें ये भी पता चलता है कि आगा शाहिद अली पोएट तो थे और साथ में एक टीचर भी थे। The class was to be short one for he had an appointment at the hospital immediately afterwards. तो जो वो क्लास कंडक्ट करने वाले थे वो बहुत शॉर्ट क्लास होने वाली थी क्योंकि जस्ट क्लास के बाद आगा शाहिद अली का एक अपॉइंटमेंट था एक हॉस्पिटल में डॉक्टर से। I had heard a great deal about the brilliance of Shahid's teaching, but this was the first and only time that I was to see his perform in a classroom. तो अमिताभ कहते हैं मैंने आगा शाहिद अली की टीचिंग्स के बारे में बहुत सुन रखा था कि बहुत बढ़िया पढ़ाते हैं, बहुत क्लास इंगेज करके रखते हैं, लेकिन ये पहली और आखिरी बार मुझे चांस मिला कि मैं आगा शाहिद अली के साथ उनके क्लासरूम में जाऊं और देखूं कि वो किस तरीके से पढ़ाते हैं और कैसे स्टूडेंट्स के साथ रिएक्ट करते हैं। It was evident from the moment we walked in that the students adored him. तो अमिताभ बोलते हैं जैसे हमने वॉक इन करके वॉक करके अंदर गए क्लास में तो सारे स्टूडेंट्स शाहिद को अडोर करते हैं, यानी बहुत पसंद कर रहे थे। They had printed a magazine and dedicated this issue to him. तो उन्होंने आगा शाहिद अली के ऊपर एक मैगजीन बनाई हुई थी और बहुत सारे उसके प्रिंट्स निकलवाए थे, जिसमें से एक इशू यानी एक कॉपी उन्होंने आगा शाहिद अली को भी गिफ्ट करी थी उनके स्टूडेंट्स ने।
Shahid was for his part was not to the least subdued by the sadness of the occasion. Subdued यानी कि quiet and rather reflected और डिप्रेस्ड। तो वो कहते हैं कि क्योंकि ओकेजन ऐसा था, टाइम ऐसा था कि उनकी लास्ट क्लास होने वाली थी और उनको पता था कि इसके बाद मैं पढ़ा भी नहीं पाऊंगा, मेरी डेथ हो जाएगी। लेकिन इस थॉट को उन्होंने सबड्यू नहीं किया। इस थॉट की वजह से वो ऐसा नहीं था कि शांत रहे या बहुत डिप्रेस रहे, ऐसा नहीं था, बल्कि इसका ऑपोजिट था। वो तो अपनी लास्ट क्लास में बहुत एंथुजियास्टिक थे और बहुत मज़े कर रहे थे, बहुत एंजॉय किया उन्होंने। From beginning to the end he was a sparkling diva. Class के शुरू होते से एंड तक वो एक स्पार्कलिंग डीवा की तरह थे, यानी कि बहुत फुल ऑफ एनर्जी थे। Akhtar incarnate brimming with laughter and नखरा। ब्रिमिंग यानी फुल ऑफ पर्टिकुलर क्वालिटी और फीलिंग। तो वो शुरुआत से ही बहुत हंस रहे थे, बहुत मज़े कर रहे थे, एंजॉय कर रहे थे और अपने नखरास थ्रो कर रहे थे ना, नखरेबाजी भी थोड़ी बहुत कर रहे थे बच्चों के साथ, तो बच्चे एंजॉय कर रहे थे students. When an Indian student walked in late he greeted her with the cry. फिर आखिरी में क्या होता है, एक लड़की, इंडियन लड़की थी, वो उनकी क्लास में लेट हुई, तो उन्होंने उसको ग्रीट किया और क्या कह के ग्रीट किया, Ah, my little subcontinental has arrived. Clasping his hands, he feigned a swoon. तो जैसे ही वो इंडियन लड़की लेट आई तो उन्होंने बोला, आ मेरी लिटिल सबकॉन्टिनेंटल आ गई। क्यों? क्योंकि वो एशिया से बिलोंग करते थे, कश्मीर से खुद शाहिद अली, और लड़की भी एशिया की थी, इंडियन थी। तो उन्होंने कहा कि सब कॉन्टिनेंटल, मेरी छोटी सी कॉन्टिनेंट आ गई, ऐसे करके उन्होंने मजाक में बोला उसको। फेंड यानी कि सिमुलेटेड और प्रिटेंडेड, स्वून यानी be overcome with admiration, adoration and strong emotion. तो उन्होंने बहुत अच्छे से प्यार से बोला, कोई गुस्से से उसको नहीं बोला। It stirs such a tide of patriotism in me to behold another South Asian. Behold यानी टू सी। तो शायद कहते हैं यहाँ पे कि मैं जब किसी को बिहोल्ड करता हूँ, साउथ एशियन यानी मेरी कंट्री के किसी को देखता हूँ, तो मेरे अंदर पेट्रियाटिज्म यानी देशभक्ति की फीलिंग बहुत ज़्यादा आ जाती है। His time at Penn State he remembered with unintimidated pleasure. अब पेन स्टेट क्या है? पेन स्टेट है Penn State University in USA, Pennsylvania जो यूनिवर्सिटी है यूएसए में, उसको शॉर्ट में पेन स्टेट बोलते हैं। तो बोलते हैं कि वो जो पेन स्टेट में जो अपना जब वो काम करते थे उस टाइम को, अभी दूसरी यूनिवर्सिटी की बात खत्म हो गई, मैनहट्टन बारूच कॉलेज की बात खत्म हो गई, अब यहाँ पे पेन स्टेट जो दूसरी यूनिवर्सिटी में वो पढ़ाया करते थे उसकी बात स्टार्ट हो गई है। तो अमिताभ यहाँ पे बता रहे हैं कि जो आगा शाहिद अली जब पेन स्टेट में काम करते थे तो बताते हैं कि वो उनकी लाइफ का सबसे बेस्ट टाइम है। अनइंटिगेटेड का मतलब क्या है? अनक्वालिफाइड।
तो वो कहते हैं कि मैं जब यहाँ पे काम करता था तो मुझे जो प्लेजर, जो शांति मिलती थी वो अनक्वालिफाइड थी, यानी कि इतनी अच्छी नहीं थी। मैंने यहाँ पे काम कर करके I grew as a reader, मैं एक अच्छे रीडर की तरह डेवलप हुआ। I grew as a poet, मैं और अच्छा पोएट बना पेन स्टेट में काम करके। I grew as a lover, और मैं एक लवर की तरह भी ग्रू हुआ यहाँ पे काम करके। He fell in with a vibrant group of graduate students, many of whom were Indian. तो वो कह रहे हैं कि एक ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स था जो ग्रेजुएटेड थे, जिसमें काफ़ी सारे इंडियन स्टूडेंट्स थे। तो he fell in with that group, यानी कि उनको उस ग्रुप में इन्वॉल्व हो गए और उन ग्रुप के साथ ही रहते थे और बहुत मस्ती करते थे, एंजॉय करते थे उस ग्रुप में वो। This was, he often said, the happiest time of his life. और ये जब वो उस ग्रुप के साथ एंजॉय करते थे पेन स्टेट यूनिवर्सिटी में, ये उनकी लाइफ का सबसे हैप्पीएस्ट टाइम था, ऐसा आगा शाहिद अली बताते हैं अमिताभ घोष को। Later Shahid moved to Arizona. Again this is the map of USA and ये जो कंट्री है ये एरिजोना है। फिर बाद में शाहिद कहाँ शिफ्ट होके चले गए? एरिजोना में। क्यों? क्योंकि he wanted to take a degree in creative writing. उनको क्रिएटिव राइटिंग में एक डिग्री चाहिए थी, तो एरिजोना में जाके उन्होंने अपनी पढ़ाई कंप्लीट करी थी। This in turn was followed by a series of jobs in colleges and universities. तो एरिजोना में जब वो जॉब गए थे तो उसके बाद बहुत सारी उन्होंने वहाँ पे जॉब्स भी करी थी अलग अलग कॉलेजेस में, जैसे हैमिल्टन कॉलेज में, the university of Massachusetts में, Amherst and finally the University of Utah in Salt Lake City. तो इन अलग अलग जगहों पे इन्होंने जॉब्स भी करी हैं पढ़ाने की। Where he was appointed as professor in 1999। तो 1999 में इनको एज अ प्रोफेसर इन अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में जॉब्स मिली एरिजोना में। He was on leave from Utah doing a brief stint at New York University when he had his first blackout in February 2000. Stint का मतलब क्या है? A small amount of teaching. यानी उन्होंने क्या किया, वो ऊटा यूनिवर्सिटी पे जॉब कर रहे थे वहाँ पे और सिर्फ कुछ टाइम के लिए फिर उन्होंने वहाँ से लीव ले ली एंड न्यूयॉर्क में उन्होंने सिर्फ कुछ टाइम के लिए पढ़ाया, क्योंकि फरवरी 2000 में उनका पहला ब्लैकआउट हुआ, यानी पहली बार उनकी आंखों के सामने से अंधेरा छाया और शायद पहली बार उन्हें पता चला कि उनको ये बीमारी जो है एग्जिस्ट करती है उनकी बॉडी में। तो उसके बाद फिर उन्होंने कभी नहीं पढ़ाया। आफ्टर 1975, अब 1975 की बात हो रही है और उस टाइम पे शाहिद अली के बारे में बात हो रही है कि after 1975 he moved to Pennsylvania. Shahid lived mainly in America. फिर वो पेंसिल्वेनिया चले गए और फिर मेनली अमेरिका में ही रहते थे। His brother was already there and they were later joined by the two sisters. तो वहाँ पे उसका भाई ऑलरेडी रहता था शाहिद का, और बाद में उनकी जो दो बहनें थी समीता और हिना, उन दोनों ने भी ज्वाइन कर लिया उनको। But Shahid's parents continued to live in Srinagar and it was his custom to spend the summer months with them there every year.
लेकिन जो शाहिद के पेरेंट्स थे वो अभी भी कश्मीर में ही रहते हैं। और ये शाहिद का रूल था, ये शाहिद का मतलब समझो एक मतलब रिचुअल था कि हर साल समर वेकेशंस में वो कश्मीर जाके अपने पेरेंट्स के साथ ही रहता था और इन्जॉय करता था। I always move in my heart between sad countries. Travelling between the United States and India, he was thus an intermediate but first hand witness, Shaheed, to the mounting violence that seized the region from the late 1980 onwards. तो वो कहता है कि ऐसा लगता है मैं किसी सैड कंट्री में जा रहा हूँ जब मैं कश्मीर जाता हूँ, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा वायलेंस है, जैसे मैंने आपको बताया था कश्मीरी पंडित्स एंड मुस्लिम्स के बीच में। वो कहते हैं कि 1980s से वहाँ पे बहुत ज़्यादा वायलेंस स्टार्ट हो गया था और मतलब ऐसा लगने लगा कि वो एक शहीद हो गए हैं। शाहिद उनका नाम था, शाहिद उनका नाम था और शहीद, शहीद यानी जो इंसान शहीद हो जाता है, किस मार्टियर हो जाता है। तो वो कहते हैं कि शाहिद एक मैं हूँ, यानी मैं विटनेस कर रहा हूँ, देख रहा हूँ ये सब पूरी कश्मीर की हालत, लेकिन मैं शहीद भी हूँ क्योंकि मैं ये सब देख रहा हूँ और मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूँ, शहीद हो चुका हूँ, कश्मीर के लिए कुछ कर नहीं पा रहा हूँ। तो अपने आप को वो शाहिद बोलते हैं, यानी कि मैं विटनेस हूँ, मैं देख रहा हूँ कश्मीर की हालत, और वो अपने आप को शहीद भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि उनको लगता है कि मैं देखकर भी कुछ कर नहीं पा रहा हूँ, शहीद हो चुका हूँ, मार्टियर हो चुका हूँ, कश्मीर के लिए कुछ नहीं कर सकता। ये कुछ उन्हीं की ही लाइंस लिखी हुई हैं शाहिद अली की, जिसमें वो लिखते हैं it was 89, the stones were not far, signs of change everywhere, Kashmir would soon be in literal flames. तो ये उनकी खुद की लिखी हुई लाइंस हैं जिसमें वो कहते हैं कि मतलब पत्थरबाजी हो रही थी, there was stone pelting, Kashmir में ऐसा हो रहा था और जल्दी पूरा कश्मीर लिटरल फ्लेम्स में हो जाएगा, यानी हर जगह आग लग जाएगी, इतना आग ही आग दिखेगी, फायर दिखेगी, लोग एक दूसरे के घरों को जला देंगे क्योंकि इतना वायलेंस हो रहा है कश्मीर में। और ये कश्मीर का वायलेंस देख के वो हमेशा से ही बहुत दुखी रहते थे। The steady deterioration of the political situation in Kashmir, the violence and counter violence had a powerful effect on him. तो वो कह रहे हैं कि कश्मीर की जो हालत है वो डिटोरिएट हो रही थी, दिन पर दिन घटती जा रही थी, वायलेंस बढ़ता जा रहा था और इस वायलेंस का उन पर बहुत पावरफुल इफेक्ट पड़ा। किस पर? आगा शाहिद अली का। In time it became one of the central subjects of his work. और इस वजह से इतना उन्होंने कश्मीर के बारे में सोचा कि कश्मीर उनकी पोइट्रीज में और जो भी वो लिखते थे उसका सेंट्रल सब्जेक्ट बन गया, यानी कि कश्मीर के बारे में ज़रूर कुछ ना कुछ वो लिखते थे अपनी पोइट्रीज में। Indeed, it could be said that it was writing of Kashmir that he created his finest work. उनके जो बेस्ट काम है, जो उनकी बेस्ट पोइट्रीज, जो बेस्ट उनकी राइटिंग्स है, कश्मीर की वजह से ही वो राइटिंग्स जो थी, जो भी उन्होंने लिखा था वो बेस्ट बनी थी।
The irony of this is that Shahid was not by inclination a political poet. Irony यानी विडंबना थी कि शाहिद अली एक पॉलिटिकल पोएट नहीं थे, यानी कि वो तो एक नॉर्मल पोएट थे, सिर्फ कश्मीर के बारे में लिखते थे। यानी वो ऐसे पोएट तो थे ही नहीं जो पॉलिटिक्स से रिलेटेड है और तभी कश्मीरी कश्मीर के बारे में लिख रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी आयरनी थी उनके साथ। I heard him once say, if you are from a difficult place and that's all you have to write about, then you should stop writing. तो एक बार अमिताभ बताते हैं कि एक बार शाहिद ने मुझसे बोला था कि अगर आप एक डिफ़िकल्ट प्लेस से आते हैं, यानी कश्मीर जैसी डिफ़िकल्ट प्लेस जहाँ पे सिचुएशन हमेशा बहुत वायलेंट रहती है और आपके पास लिखने के लिए कुछ नहीं, इस पर वो उस प्लेस के बारे में लिखने के लिए, तो आप लिखना बंद कर लो, मत लिखो, क्योंकि बहुत ज़्यादा हो जाएगा अगर आप एक ही चीज़ के बारे में बार बार लिखोगे। You have to respect your art, your form, that is just as important as what you write about it. तो आपको अपने आर्ट के बारे में बहुत रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी और हमेशा चेंज करके लिखना पड़ेगा। ऑल्सो आपको रिस्पेक्ट करनी, इसमें एक लाइन एक चीज़ और है कि आपको अपनी रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी अपनी कंट्री की और बार बार अपनी जगह के बारे में इतना ज़्यादा मेंशन नहीं करना पड़ेगा। Anguished as he was about Kashmir's destiny, Shahid resolutely refused to embrace the role of victim that could so easily have been his. Anguished का मतलब क्या होता है? Experiencing severe mental और physical pain और suffering. तो वो कह रहे हैं कि मैं बहुत मेंटली बहुत सफ़र कर रहा हूँ, पेन में हूँ कश्मीर की इस हालत को देख के, और वो कहते हैं कि मैं अपने आप को विक्टिम नहीं बनाना चाहता कि मैं कश्मीर में इतना सह रहा हूँ। Had he done so, he could no doubt have easily become a fixture on talk shows and news programs. Fixture यानी set firmly in place. तो यहाँ पे अमिताभ बोलते हैं कि अगर आगा शाहिद अली ने ऐसा किया होता कि वो कश्मीर में ही रहते हैं और कश्मीर के बारे में कंटिन्यू करते लिखना, क्योंकि ऑलरेडी वो हर चीज़ में कश्मीर के बारे में मेंशन कर ही रहे थे, फिर बाद में उन्होंने अपना थॉट चेंज किया कि एक ही एक चीज़ के बारे में नहीं लिखना। तो अमिताभ कहते हैं कि अगर उन्होंने कंटिन्यू किया होता कश्मीर के बारे में लिखना तो वो लिटरली न्यूज़ चैनल्स और टॉक शोज़ का ना फिक्सचर बन जाता। क्यों? क्योंकि एक ऐसा इंसान जो एक ही जगह के बारे में बोल रहे हैं तो न्यूज़ चैनल्स वालों को क्या मिलती है, नमक मिर्ची मसाला मिलती है कि आओ भाई इनसे पूछो ये क्या बोल रहे हैं। तो वो पोएट से कोई न्यूज़ चैनल का कोई ऐसा इंसान बन जाता जो टॉक शोज में लोग उससे सिर्फ बुलवाते, इनवाइट करते कि आइए बोलिए sir. But Shahid never had any doubts about his calling. He was a poet schooled in fierce and unforgiving art of language. पर शाहिद को ऐसा कुछ नहीं करना था, वो तो अपने आप को पोएट कहता था। उसने बहुत फियर्स स्कूल्ड की है, यानी कि एक एग्रेसिव, काफ़ी एग्रेसिव उसके थॉट्स रहते थे और एग्रेसिव उसके व्यूज़ थे हर चीज़ को लेके। लेकिन वो आर्ट और लैंग्वेज पे रहना चाहता था, वो न्यूज़ चैनल्स और टॉक शोज़ में नहीं आना चाहता था। Although respectful of religion, he remained a firm believer in the separation of politics and religious practice.
वो अपने रिलीजन की रिस्पेक्ट बहुत करता था और ये कहता था कि मैं पॉलिटिक्स को और रिलीजियस प्रैक्टिस को हमेशा अलग रखूंगा, दोनों को सेम रखने का उसका कोई इंटेंशन नहीं था। Shahid's gaze was not political in the sense of being framed in terms of policy and solutions. Gaze यानी कि लुक, तो शाहिद का कभी मतलब ये नहीं था कि वो पॉलिटिक्स में आ जाए, पॉलिसीज बनाए और लोगों की दिक्कतों के सोल्यूशंस निकाले, उसका कभी ये मतलब नहीं था। In the broadcast sense, his vision tended always towards the inclusive and ecumenical and outlook that credited to his upbringing. Ecumenical यानी involving and uniting members of different religions. तो वो कभी पॉलिटिक्स में नहीं घुसना चाहता था, उसका मतलब सिर्फ यही था कि मैं सारे रिलीजन्स को अपने साथ इन्वॉल्व करूं और अपने साथ लेके चलूं, किसी एक पर्टिकुलर रिलीजन के बारे में नहीं बोलूं, और उसका कभी ऐसा थॉट प्रोसीजर भी नहीं था। He spoke often of a time to his childhood when he had been seized. Seized यानी कि ग्रैब्ड, उसके दिमाग में बात आ गई थी by the desire to create a small Hindu temple in his room of Srinagar. तो अमिताभ बताते हैं कि शायद हमेशा हमें एक चाइल्डहुड मेमोरी के बारे में बताता है, जिसमें वो बताते हैं कि मेरे को बचपन में एक डिज़ायर थी, एक इच्छा थी कि मैं अपने श्रीनगर के घर में छोटा सा हिंदू टेम्पल बनाऊं, और उनकी ये इच्छा जो थी उन्होंने अपने पेरेंट्स को बोली भी। He was initially hesitant to tell his parents. शुरुआत में वो चीज़ अपने पेरेंट्स को बोल नहीं पाए, but when he did responded with enthusiasm equal to his own. फिर जब ये बात उन्होंने अपने पेरेंट्स को बताई कि मुझे घर में एक हिंदू टेम्पल चाहिए, उनके पेरेंट्स ने इस चीज़ को उन पर सपोर्ट किया और उनकी बात मानी। His mother bought him murtis, और उसकी मॉम खुद जाके मूर्तिज खरीद के लाई आगा शाहिद अली के लिए, and other accoutrements. And for a while he was assiduous in conducting pujas at this shrine. Accoutrements का मतलब क्या होता है? Other things that were needed for the activity. तो जो मंदिर बनाने के लिए और पूजा करने के लिए जो भी दूसरी चीज़ें ज़रूरत होती हैं वो सारी चीज़ें उनकी मदर ने अरेंज करके उनको दी और उन्होंने पूजास कंडक्ट करी श्राइन में, यानी कि घर के उस टेम्पल में। एसिडुअस यानी taking great care of everything done. तो जो भी पूजास हो रही है, मूर्तिज और रिस्पेक्टफुली उनको कैसे रखना है, उनका एसिडुअस बोलते हैं, यानी उनको उन्होंने सब रिस्पेक्टफुली कंडक्ट किया उन्होंने अपने घर में। This was a favourite story, और ये जो स्टोरी है उनकी लाइफ की फेवरेट स्टोरी है। किसकी? आगा शाहिद अली की। Whenever people talk to me about Muslim fanaticism, he said to me once, I tell them how my mother helped me make a temple in my room. Fanaticism का मतलब क्या होता है? Extremely talking about your religion. जब लोग कंटिन्यूसली उनसे एक ही रिलीजन, उनके मुस्लिम रिलीजन के बारे में ही बात बात करते हैं, तो वो उन लोगों को कहते हैं, अपनी वही मदर की स्टोरी बताते हैं कि कैसे उनकी मॉम ने उनके घर में मंदिर बनवाने का बनवाया था और उनकी हेल्प करी थी। तो एक ही एक रिलीजन के बारे में वो बात करना कभी नहीं चाहते थे, सारे रिलीजन्स को साथ लेके चलना चाहते थे।
I once remarked to Shahid that he was the closest that Kashmir had a national poet. He shot back, a national poet maybe, but not a nationalist poet. Please, not that. तो अमिताभ कहते हैं मैंने एक बार शाहिद को बोला कि तुमने कश्मीर के बारे में इतना लिख लिया है, इतना अपनी पोएट्रीज में मेंशन किया है कि तुम तो मतलब कश्मीर के नेशनल पोएट बन सकते हो। तो उसी वक्त रिप्लाई में शाहिद ने बोला नेशनल पोएट तक ठीक है कि हाँ मैं कश्मीर का नेशनल पोएट बन जाऊँ, लेकिन नेशनलिस्ट पोएट मत बनाना मुझे भाई कश्मीर का। तो नेशनलिस्ट का मतलब क्या होता है? एक ऐसा पर्सन जो स्ट्रांगली अपने ही नेशन, अपने ही बारे में बार बार बताता है, उसी को सपोर्ट करता है और हमेशा उसी के इंटरेस्ट के बारे में बात करता है, यानी कश्मीर के बारे में, मुस्लिम्स के बारे में, उन्हीं के इंटरेस्ट के बारे में। तो वो कहता है मैं नेशनल पोएट बनने में खुश हूँ, लेकिन नेशनलिस्ट पोएट जो रिलीजन्स को डिवाइड कर देता है वो पोएट बनने में मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है। In the little poem of the country without a post office, a poem returns to Kashmir to find the keeper of a fallen minaret. Minaret क्या होता है? ये मीनार जो होती है ना, इस तरीके की लंबी लंबी लॉन्ग मीनार्स जो एक मॉस्क में, एक मस्जिद में होती है, उसे minaret कहते हैं। तो वो कह रहे हैं कि एक उनकी जो पोम लिखी थी उन्होंने the country without a post office, उसमें ये होता है कि जो पोएट होता है वो वापस कश्मीर लौटता है minaret देखने के लिए, यानी लंबी लंबी minaret check करने के लिए कि गिरी है कि नहीं किया। और उसके बाद वो हमें यहाँ पे कुछ लाइंस बता रहे हैं अपनी पोम के, इसी पोम की लाइंस बताते हैं। Nothing will remain, everything is finished. I see his voice again, this is a shrine of words. You'll find your letters to me and mine to you. Come sun and tear open these vanished envelopes. This is an archive. I found the remains of his voice, that map of longings with no limit. So ये कुछ लाइंस थी the home, उनकी जो उन्होंने जो पोम लिखी थी the country without a post office, उसकी कुछ लाइंस इन्होंने यहाँ मेंशन करी है। आगे वापस कंटिन्यू करते हैं हम चैप्टर में। In this figuring of his homeland, he himself became one of the images that were spinning around the dark point of stillness, both Shahid and Shaheed, witness and martyr, his destiny inextricably linked with Kashmir's, each prefigured by the other. Inextricably का क्या मतलब है? In a way that is impossible to separate. एक ऐसी चीज़ जो एक दूसरे से सेपरेट या अलग नहीं हो सकती उसे हम इनएक्स्ट्रिकेबल कहते हैं। प्रीफिगर्ड का क्या मतलब होता है? किसी चीज़ की जब हमें अर्ली इंडिकेशन मिल जाती है या पता चल जाता है पहले से ही हमें किसी भी चीज़ के बारे में। तो यहाँ बोल रहे हैं कि ये जो होमलैंड है कश्मीर, वो मतलब इतना स्पिन कर रहा है, इतना घूम रहा है आगा शाहिद अली की लाइफ में और इतना ज़्यादा जुड़ चुका है आगा शाहिद अली की लाइफ से कि आगा शाहिद अली और कश्मीर अब इनएक्स्ट्रिकेबल हो गए, यानी इनको अलग नहीं किया जा सकता, क्योंकि आगा शाहिद अली इतना जुड़े हुए अपनी रूट से कि उनको कश्मीर से अलग नहीं किया जा सकता।
एंड कश्मीर के बारे में उनको हर चीज़ प्री फिगर्ड हो जाती थी, पहले से पता चल जाती थी एक तरीके से, और जिस वजह से वो ये सब चीज़ें अपनी पोम्स में मेंशन करते थे। उसके बाद फिर से उन्होंने कुछ अपनी पोएम की लाइंस बताई हैं। I will die in autumn in Kashmir. शायद उनको पहले से ही पता चल गया था कि मेरी डेथ होने वाली है, इसलिए उन्होंने अपनी इस पोम में अपनी डेथ के बारे में कुछ ये लाइंस लिखी हैं, इसलिए हमको ये लाइंस बताई जा रही हैं कि मैं शायद मरूं ऑटम के सीजन में और कश्मीर में, क्योंकि उनकी इच्छा थी कि अगर मैं मरूंगा तो मैं कश्मीर जाके ही मरूं अपनी कंट्री में। And the shadowed routine of each vein will almost be news, the blood censored for the saffron sun and the times of rain. तो ये उन्होंने कुछ लाइंस बताई गई हैं जिसमें उन्होंने अपनी डेथ के बारे में कुछ मेंशन किया है अपनी पोम में। Among my notes is a record of a telephone conversation on 5 May. ये माई कौन है? ये माई है अमिताभ घोष। तो अमिताभ घोष कहते हैं कि मैंने जो कुछ नोट्स और रिकॉर्ड्स बनाए थे उसमें एक टेलीफोन कॉन्वर्जेशन जो कि 5 मई को हुई थी मेरे और शाहिद के बीच में, उसका भी रिकॉर्ड है मेरे पास। The day before he had gone to the hospital for an important test, a scan that was expected to reveal whether or not the course of chemotherapy that he was then undergoing had had the desired effect. तो वो कहते हैं कि उस फ़ोन कॉल में उसने मुझे ये बताया था कि मैं अगले दिन हॉस्पिटल जाऊंगा और मेरा कुछ टेस्ट होने वाले हैं और उसमें मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि उसमें कुछ रिजल्ट निकलेगा कीमोथेरेपी के बारे में। जिन लोगों को कैंसर हो जाता है उनकी कीमोथेरेपीज होती है, एक तरीके का मेडिकल ट्रीटमेंट होता है जिससे उनकी रिकवरी होती है। तो इस टेलीफोन कॉन्वर्जेशन में आगा शाहिद अली ने अमिताभ घोष को बताया था कि कल मैं हॉस्पिटल जाऊंगा और मेरी कीमोथेरेपी की कुछ रिजल्ट्स आने वाले हैं जिससे पता चलेगा कि मतलब जो मेरी डिज़ायर्ड हालत है, जो मेरी हालत होनी चाहिए, जो मेरी कंडीशन होनी चाहिए, क्या वो इम्प्रूव हो रही है कि नहीं। और क्योंकि इस कीमोथेरेपी के टेस्ट हो रहा है, इस वजह से जो दूसरी सारी थेरेपीज, जो दूसरे सारे ट्रीटमेंट्स होने वाले थे आगा शाहिद अली के, वो कुछ टाइम के लिए अभी पुट ऑफ कर दिए हैं, यानी कि अभी साइड में रख दिए हैं। क्यों? क्योंकि मेन अभी कीमोथेरेपी का जो रिजल्ट है वो इम्पोर्टेंट था। All the other alternative therapies and courses of treatment had been put off until this report. The scan was scheduled for 2:30 in the afternoon. और ये जो स्कैन है दिन में 2:30 बजे होने वाला था कीमोथेरेपी का। I called his number several times in the late afternoon and early evening. There was no response. बहुत देर बाद आफ्टरनून में और इवनिंग में शाम को अमिताभ ने कई कॉल्स किए शाहिद को, बट कोई रिस्पॉन्स नहीं आया उसकी तरफ से।
I called again the next morning and this time he answered. फिर सुबह उसने फिर कॉल किया अमिताभ ने और इस बार फ़ोन उठाया शाहिद ने। There were no preambles. Preambles का मतलब क्या होता है? प्रीलिमिनरी और प्रिपरेटरी स्टेटमेंट, यानी आगा शाहिद अली ने कुछ बताने से पहले कोई स्टेटमेंट या कोई ऐसा कुछ तैयार नहीं किए लाइंस की देखो अमिताभ ऐसा होने वाला है वैसा कुछ नहीं, उसने कुछ ये प्रिपरेटरी लाइंस नहीं करी कुछ, उसने डायरेक्टली अपनी बात बोली फ़ोन पे। He said, listen Amitav, the news is not good at all. Basically they are going to stop all my medicines now, the chemotherapy and so on. They give me a year or less. और डायरेक्टली बिना कोई लाइन बोले उसने सिर्फ ये एक बात बोली अमिताभ को कि देखो अमिताभ, जो रिजल्ट था कीमोथेरेपी का वो सही नहीं था, वो अब मेरी कीमोथेरेपी स्टॉप कर देंगे, मेरी सारी मेडिसिन उन्होंने बोला स्टॉप कर देंगे और सारी थेरेपीज और ट्रीटमेंट्स जो मेरे साथ हो रही थी वो सब स्टॉप कर देंगे, क्योंकि उन्होंने बोल दिया कि इन सब का कोई फ़ायदा नहीं हो रहा आपके ऊपर, आपकी तबीयत सही नहीं हो रही है और अब आप एक साल या एक साल के अंदर में आप जी सकते हैं, उसके बाद आपकी डेथ हो जाएगी। यानी बेसिकली एक साल या एक साल के अंदर का टाइम उसको दे दिया, बस इतना ही रह पाओगे आप। They had suspected that I was not responding well because of the way I look. तो उन्होंने बोला कि जो भी आपके ऊपर मेडिकल ट्रीटमेंट्स करे जा रहे हैं उसका आपके ऊपर कोई असर नहीं हो रहा। They will give me some radiation a little later but they said there was not much hope. तो रेडिएशन भी एक तरीके का ट्रीटमेंट है जो कैंसर पेशेंट्स को दिया जाता है। तो शाहिद अली बताते हैं अमिताभ को कि वो मुझे कुछ टाइम बाद रेडिएशन भी देंगे, एक लास्ट होप, एक आखिरी उम्मीद की तरह, लेकिन वो भी उन्होंने बोल दिया कि इसका भी कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, कुछ होगा नहीं इससे, पर फिर भी एक ट्राई कर लेंगे हम। Dazed, staring blankly at my desk, I said, what will you do now, Shahid? I would like to go back to Kashmir to die. His voice was quiet and untroubled. अब ये सब बातें सुन के जो अमिताभ है बहुत शौक हो गए। अपने घर में जहाँ डेस्क पे बैठे थे वहाँ पे कंटिन्यूसली घूर के बोलते हैं फ़ोन पे उसको कि Shahid what will you do now, आप क्या करोगे तुम? तो शाहिद की जो आवाज़ थी बहुत अनट्रबल्ड, वो बिल्कुल परेशान नहीं था और उसने सिंपली बोला मैं मर ही रहा हूँ तो बस मैं कश्मीर जाके मरना चाहता हूँ, यही मेरी लास्ट विश है। Now I have to get my passport, settle my will and all that. I don't want to leave my mess for my siblings. तो वो कहता है बस मेरा काम ये है कि अपना जल्दी से पासपोर्ट में करवाऊँ, अपनी will settle करूँ, यानी कि जो वसीयत लोग लिखते हैं कि मेरे मरने के बाद मेरी प्रॉपर्टी इसको जाए, मेरा सामान इसको जाए, इसको विल बोलते हैं। तो कहता है मुझे अपनी will set करनी है और मुझे अपने सिबलिंग्स यानी अपने भाई बहनों के लिए कोई मेस या कोई कंफ्यूजन नहीं छोड़ के जाना है अपनी डेथ के बाद, सब चीज़ें मुझे सेटल करके जानी है। But after that I would like to go to Kashmir, और उसके लिए पर मुझे कश्मीर जाना पड़ेगा ये सब चीज़ें सेट करने के लिए। It's still such a feudal system there and there would be so much support and my father is there too.
तो वो कहते हैं मैं वहाँ पे जाऊँगा ना तो मुझे बहुत सपोर्ट हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे मेरे फादर भी हैं तो मेरी हेल्प हो जाएगी। और अभी भी कश्मीर में फ्यूडल सिस्टम चलता है। फ्यूडल सिस्टम क्या होता है? Under this system a peasant or a worker received a piece of land in return for serving a lord or king. तो वहाँ के जब लॉर्ड या किंग को आप कुछ हेल्प कर देते हो तो आपको इन एक्सचेंज इन रिटर्न एक पीस ऑफ लैंड मिलता है। तो कहता है मुझे फ्यूडल सिस्टम की वजह से वहाँ पे थोड़ा सा लैंड, थोड़ी ज़मीन भी मिल जाएगी, तो मुझे ये सब चीज़ें जाके कश्मीर में सेटल करनी, तो मुझे कश्मीर जाना है। ये सब उन्होंने किसको बताया? शाहिद ने अमिताभ को बताया। Anyway, I don't want my siblings to have to make the journey afterwards like we had to with my mother. Later, because of logistical and other reasons, he changed his mind because about returning to Kashmir. तो लॉजिस्टिकल का मतलब क्या होता है? Relating to or involving organization and planning. तो वो कहते हैं, शायद बोलते हैं अमिताभ को कि मैं नहीं चाहता कि जब मेरी मदर की डेथ हुई थी तो मेरे सिबलिंग्स भाई बहनों को बहुत ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ा था एक कंट्री से दूसरी कंट्री ऐसा, तो मैं नहीं चाहता कि मेरी डेथ के बाद मेरी फैमिली वाले पहले मुझे यहाँ लेने आए फिर कश्मीर ले जाएँ, तो इससे अच्छा मैं ही कश्मीर जाऊँ, वहीं जाके मेरी डेथ हो। लेकिन बाद में कुछ लॉजिस्टिकल रीजंस हो गए थे, यानी कुछ प्लानिंग, कुछ ऑर्गेनाइजेशनल इश्यूज हो गए थे, जिसकी वजह से आगा शाहिद अली कश्मीर नहीं जा पाए और उन्होंने अपना प्लान चेंज कर दिया। He was content to be laid in rest in Northampton in the vicinity of Amherst, a town sacred to the memory of his beloved Emily Dickinson. तो बाद में जब उनके प्लान कैंसिल हो गया कश्मीर जाने का, तो वो कंटेंट थे, यानी वो सेटिस्फाइड थे कि चलो ठीक है मैं कश्मीर नहीं जा पा रहा हूँ तो मैं नॉर्थहैम्पटन जो कि विसिनिटी ऑफ एमहर्स्ट है, यहाँ पे उनको मतलब बरी करा जाएगा, उनकी डेथ यहीं पे होगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे because of the memory of beloved Emily Dickinson, क्योंकि यहीं पर ही एमिली डिकिंसन की डेथ हुई थी। अब एमिली डिकिंसन कौन है? एमिली डिकिंसन भी एक बहुत फेमस अमेरिकन पोएट है जो उनकी फेवरेट थी, जिनको वो बहुत पसंद करते थे। तो यहाँ पर एमिली डिकिंसन की डेथ हुई थी नॉर्थहैम्पटन में, तो इसीलिए शाहिद अली बहुत कंटेंट थे, बहुत सेटिस्फाइड थे कि चलो ठीक है कश्मीर नहीं तो मुझे नॉर्थहैम्पटन में यहीं पे मुझे बरी करना, यहीं मेरी डेथ होगी। तो वो he was happy, इस सिचुएशन में भी वो खुश थे। But I do not think it was an accident that his mind turned to Kashmir in speaking of death. तो अब यहाँ पे आए कौन? अमिताभ घोष कहते हैं। अमिताभ घोष कहते हैं कि ये कोई एक्सीडेंट नहीं था कि अपने डेथ के टाइम, अपने लास्ट कुछ टाइम में भी आगा शाहिद अली कश्मीर में जाके मरने की बात कर रही है। मेरे लिए कोई शौक वाली कोई बात नहीं थी, क्योंकि वो तो अपनी पूरी लाइफ में सिर्फ और सिर्फ कश्मीर की ही बात करते थे, क्योंकि वो वहीं से श्रीनगर से बिलोंग करते थे और अपनी रूट्स से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड थे।
Already in his poetic imaginary death, Kashmir and Shahid Shaheed had become so closely overlaid as to be inseparable, like old photographs that have melted together in the rain. तो वो कह रहे हैं कि कश्मीर इतना ज़्यादा उनकी लाइफ में मतलब इम्पोर्टेंस रखता था कि उनकी पोइट्स में, उनकी डेथ के टाइम पे कश्मीर, शाहिद, शहीद वाली चीज़, वो सब चीज़ें बहुत इनसेपरेबल हो गई थी। यानी कि आगा शाहिद अली के साथ कश्मीर को सेपरेट किया ही नहीं जा सकता था, वो इनसेपरेबल थे। और किस तरीके से इनसेपरेबल थे? Like old photographs have melted together in the rain. जब पुराने फोटोग्राफ्स बारिश में कैसे ख़राब हो जाते हैं, मेल्ट हो जाते हैं और उनको सेपरेट नहीं कर सकते, उस तरीके से आगा शाहिद अली और कश्मीर इनसेपरेबल थे। फिर उसके बाद उन्होंने कुछ अपनी पोम की लाइंस यहाँ पे बताई हमें। Yes, I remember it, the day I'll die, I broadcast the crimson so long ago of that sky it spread air, its rushing dyes and a piece of earth bleeding apart from the shore as we went on the day I'll die. Post the guards and he, keeper of the world's last saffron, rowed me. On an island the seas of a grave, on 2 yards he rowed, he rowed me into the sunset, past all pain. On everyone's lips was news of my death, but only that beloved couplet broken on his. If there's a paradise on earth, it is this, it is this, it is this. तो वो कह रहे हैं कि अगर दुनिया में कहीं पैराडाइज है, कहीं हेवन है, तो वो कहाँ है? It is this, यानी कहाँ? कश्मीर की बात कर रहे हैं वो, कि दुनिया में अगर कहीं जन्नत है, कहीं स्वर्ग है, तो वो सिर्फ कश्मीर है। तो इन सब लाइंस के थ्रू, इन पोएम की लाइंस के थ्रू वो हमें ये बताना चाहते हैं कि ये जो लाइंस है ये उन्होंने लिखी थी अपनी डेथ के पहले, और अपनी डेथ के बारे में उन्होंने मेंशन किया था अपनी पोम में। और कहाँ हो रही है उनकी डेथ उनकी पोम में? कश्मीर में। तो ये सब पहले से उन्होंने प्री फिगर कर लिया था, इसीलिए वो बार बार कुछ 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 लाइंस हमें चैप्टर में बता रहे हैं कि इनकी ही लिखी हुई पोम्स हैं जिसमें उन्होंने अपनी डेथ जो कश्मीर में होना चाहती थी, कश्मीर में वो चाहते थे कि उनकी डेथ वहीं हो, उसके बारे में पहले से ही मेंशन कर दिया था। वापस कंटिन्यू करते हैं चैप्टर पे। The last time I saw Shahid was on 27 October. तो अमिताभ कहते हैं कि मैंने आखिरी बार शाहिद को 27 अक्टूबर को देखा था उसके ब्रदर के घर पे एमहर्स्ट नाम की प्लेस में। He was intermittently able to converse. Intermittently यानी वो रुक रुक के धीरे धीरे से बोलने की कोशिश कर रहा था। And there were moments when we just talked just as we had in the past. और कहीं कहीं उसके बात करने में ऐसे मोमेंट्स भी आए कि वो पहले जैसे बात करता था, जैसे हम लोग मील्स पे खाने जाते थे, लंच करने जाते थे, तो वो कैसे मस्ती में बोलता था, कहीं कहीं कुछ कुछ थोड़ा बहुत वैसे भी बात करने की कोशिश कर रहा था और कर भी रहा था।
He was aware, as he had long been, of his approaching death and he had made his peace with it. तो वो पहले से ही, आगा शाहिद अली पहले से अवेयर था कि उसकी डेथ होने वाली है और उसको पहले से ही पता था कि मैं कुछ टाइम में मरने वाला हूँ। तो इस चीज़ को लेके उसने अपने माइंड में पीस यानी शांति कर ली थी कि ठीक है मैं मरने वाला हूँ, और बिल्कुल टेंस्ड नहीं था वो अपनी लास्ट आवर्स में। I saw no trace of anguish or conflict. उसके चेहरे पे कोई दुख या फिर तकलीफ की कोई साइन नहीं था। Surrounded by the love of his family and friends, और आसपास कौन थे उसके, उसकी फैमिली थी, उसके फ्रेंड्स थे। वो he was काम, बहुत शांत बैठा था, कंटेंटेड यानी बिल्कुल सेटिस्फाइड था, यानी उसको जीवन में अब कुछ नहीं चाहिए था, वो आराम से मर रहा था। At peace. He had said to me once, I love to think that I will meet my mother in the afterlife if there is any afterlife. तो अमिताभ कहते हैं कि आगा शाहिद अली ने एक बार मुझे बोला था कि अगर कोई आफ्टर लाइफ है, अगर डेथ के बाद भी कोई लाइफ है जहाँ पे आप उन लोगों से मिल सकते हो जिनकी लाइफ में जिनकी डेथ हो चुकी है, तो मैं अपनी माँ से मिलूंगा अगर आफ्टर लाइफ है तो। तो आगा शाहिद अली की लाइफ में ये चीज़ जो थी बहुत यही चीज़ थी जो उनको कंसोल कर रही थी, जो उनको शांत रख रही थी कि ठीक है मैं मर जाऊंगा कोई बात नहीं, मरने के बाद मैं अपनी मॉम से मिलूंगा। इसी वजह से शायद वो बहुत पीस में थे। I had the sense that as the end neared this was a supreme consolation, और यही उनको सुप्रीम कंसोल कर रही थी कि मैं अपनी मॉम से डेथ के बाद मिलूंगा। He died peacefully in his sleep at 2 AM on 8 December and finally Agha Shahid Ali की डेथ हो गई रात में 2 बजे 8 दिसंबर को इन his sleep, यानी वो नींद में सोते सोते ही उनकी डेथ हो गई। Now in his absence I am amazed that so brief a friendship has resulted in so vast and void. अब आगा शाहिद अली है नहीं लाइफ में, तो अमिताभ घोष कहते हैं कि एक हमारी फ्रेंडशिप कोई बहुत लंबे समय की फ्रेंडशिप नहीं थी, कुछ छोटे समय की फ्रेंडशिप थी और कितनी इम्पॉर्टेंट थी उसकी फ्रेंडशिप कि आज मुझे उसकी कमी खल रही है अपनी लाइफ में। Often when I walk into my living room, I remembered his presence there, particularly on the night when he read us his farewell. तो कहते हैं जब मैं अपने घर के, अमिताभ कहते हैं जब मैं अपने घर के लिविंग रूम में आता हूँ तो मुझे उसकी याद आती कि वो यहाँ कैसे बैठा रहता था, और उस रात की मुझे ज़रूर याद आती है जब उसने हम लोगों को अपना फेयरवेल रीड करके बताया था to the world. I dream I am at the ghat of the only world. तो I dream I am at the ghat of the only world वो पोएम है, वो पोम है जो आगा शाहिद अली ने लिखी थी और सुनाई थी किसको, अमिताभ घोष को, उसके घर पे बैठ के उसके लिविंग रूम में। तो इस पोम में उसमें आगा शाहिद अली ने अपनी डेथ के बारे में, जो कि कश्मीर में होना चाहती थी, उनकी इच्छा थी कि जो कश्मीर में उनकी डेथ, उसके बारे में पहले से ही मेंशन कर दिया था। तो ये सारी बातें जो है उनकी आगा शाहिद अली की डेथ के बाद अमिताभ घोष को याद आ रही थी। और घाट का मतलब मैंने जैसे आपको बताया था कि घाट का मतलब क्या होता है कि नदी का घाट, नदी का एंड, यानी कि उनका जिंदगी का एंड घाट आ गया था, यानी डेथ का टाइम आ गया था।
कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. मैं भी बहुत बढ़िया हूँ और बहुत मज़े में हूँ। और इतनी अच्छी बात के साथ चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा जो 6 चैप्टर है the Ghat of the only world, उसकी summary एंड कुछ important question and answers. So let's begin with the summary. The lesson opens on a note where the author's friend Shahid, who has a malignant tumor, wants him to write about him after his last breath and how the author resists it. So basically ये जो चैप्टर है दो फ्रेंड्स के बारे में है, एक है अमिताभ घोष और एक है आगा शाहिद अली। आगा शाहिद अली को एक मेलिग्नेंट ब्रेन ट्यूमर हो गया, यानी कि एक ऐसा ब्रेन ट्यूमर जो ठीक नहीं हो सकता और कंटिन्यूसली डे बाय डे बढ़ता ही जाएगा, और ये बात उसको पता चल गई है। तो उसने अपने फ्रेंड अमिताभ घोष, जो कि एक राइटर हैं, खुद आगा शाहिद अली भी एक पोएट हैं, और उन्होंने अपने फ्रेंड अमिताभ घोष को बोला कि मेरी डेथ के बाद तुम मेरे बारे में लिखना। क्यों? क्योंकि मैं चाहता हूँ कि लोग मुझे मेरी बातों से या मेरी यादों से मुझे याद ना रखें, बल्कि मैं अमर होना चाहता हूँ, क्योंकि मेरे बारे में अगर कोई किताब या कुछ लिख दिया जाएगा तो लोग हमेशा पढ़ेंगे और मैं हमेशा अपनी डेथ के बाद भी जिंदा रहूँगा। पहले तो अमिताभ बहुत रेजिस्ट करते हैं, मना करते हैं, क्यों? क्योंकि वो ये एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे कि उनकी फ्रेंड की डेथ होने वाली है। बट फिर किसी तरह अमिताभ आगा शाहिद अली ने उन्हें कन्विंस किया एंड वो मान गए उनके बारे में लिखने के लिए। सो इसलिए उन्होंने सारी चीज़ें रिकॉर्ड करना स्टार्ट करी और सारी चीज़ें आगा शाहिद अली के बारे में उन्होंने ऑब्जर्व करना स्टार्ट करी कि क्या है, एंड then उसके बाद उन्होंने उनके बारे में लिखा भी उनकी डेथ के बाद। और ये जो चैप्टर है बेसिकली एक मेमोयर है, यानी कि आगा शाहिद अली की याद में, मेमोरी में अमिताभ घोष ने अपने फ्रेंड के लिए लिखा गया है, जो हम पढ़ रहे हैं। इसमें उनके बारे में सारी डिटेलिंग्स दी गई हैं इस चैप्टर में कि आगा शाहिद अली कौन थे, वो कश्मीर से थे और वो यूएसए में रहते थे, वहाँ के एक्सपैट्रिएट थे वो कश्मीर के, यानी कि कश्मीर को छोड़ के, अपना नेटिव लैंड छोड़ के वो यूएसए में सेटल हो गए थे। उनको कश्मीर से बहुत प्यार था, उनको रोगन जोश खाना बहुत अच्छा लगता था, उनको हाक यानी कश्मीरी ग्रीन साग जो होता है, जो स्पिनच का, जो पालक का बनता है, वो सब बहुत पसंद था। तो ये सारी चीज़ें उनको कश्मीर से बहुत पसंद थी और अपने कश्मीर के बारे में उन्होंने अपनी कई सारी बुक्स में मेंशन भी किया है। So now let's begin. So Shahid चाहता था कि वो अब उनका जो फ्रेंड है उनके बारे में लिखे एंड फाइनली उन्होंने लिखा भी बाद में। This is because of lack of ability to respond in a situation like this. Shahid knew him well and thus he made him agree on this. तो शाहिद क्यों चाहते थे कि उनके फ्रेंड अमिताभ उनके बारे में लिखे? क्यों? क्योंकि अमिताभ उनको उनके फ्रेंड थे और उनके बारे में बहुत अच्छे से जानते थे, तो वो अगर शाहिद के बारे में लिखेंगे तो वो अच्छे से लिख पाएंगे। The author tells us how he made notes of every encounter and telephonic conversation with Shahid after that day to be able to write about him. तो उसके बाद से अमिताभ जो भी आगा शाहिद अली से बात करते थे, उनसे फ़ोन पे कॉन्वर्जेशन करते थे या जो भी उनके बारे में ऑब्जर्व करते थे उसके बारे में नोट्स बनाते थे ताकि वो उनके बारे में लिख पाएँ। Now the author's fascination with his friend dates back to a time when they were not friends. Amitav knew Shahid for his work in poetry. So अब अमिताभ हमें यहाँ बताते हैं कि वो आगा शाहिद अली को तब ऐसे तब से जानते हैं जब से वो लिखते थे, यानी कि जब वो फ्रेंड्स भी नहीं थे दोनों आपस में, उससे पहले से वो आगा शाहिद अली की पोएट्रीज पढ़ते आ रहे थे, तो वो ऐसे आगा शाहिद अली को जानते हैं। It was only through a friend that they met but remained only acquaintances. फिर उनका कोई कॉमन फ्रेंड था जिसकी वजह से आगा शाहिद अली और अमिताभ घोष बने। क्या बने? एक्वेंटेंसेस, अभी फ्रेंड्स नहीं बने। एक्वेंटेंसेस का मतलब क्या होता है? कुछ ऐसे लोग जिनसे सिर्फ जान पहचान हेलो हाय होती है, लेकिन वो आपके फ्रेंड्स नहीं होते। तो वो कह रहे हैं कि तो अमिताभ घोष कहते हैं कि मैं आगा शाहिद अली के सिर्फ काम को मैंने पढ़ रखा था जब मैं उसका फ्रेंड नहीं था, फिर किसी कॉमन फ्रेंड के थ्रू हम लोग फ्रेंड्स बने एंड then friends भी नहीं, एक्वेंटेंसेस बने, थोड़ा बहुत जानने पहचानने लगे। फिर बाद में वो आगा शाहिद अली जो थे वो ब्रुकलिन नाम की लोकेलिटी में शिफ्ट होकर आए जहाँ पे अमिताभ घोष रहते थे, तो इस तरीके से रोज़ मिलने लगे और then वो लोग फ्रेंड्स बने। A year later when Shahid moved to Brooklyn, they got closer upon frequent brunches. तो फिर एक साल बाद आगा शाहिद अली ब्रुकलिन नाम की लोकेलिटी में रहने आ गए जहाँ पे अमिताभ घोष रहते थे, और फ्रीक्वेंट ब्रांचेस यानी लंच के लिए, खाने पीने की मील्स के लिए मिलना स्टार्ट किया उन्होंने। It was after a sudden temporary lapse of memory that Shahid moved to Manhattan to live with his sister. The author mentions one such day when he went along with Shahid's siblings to pick him up from the hospital after a surgery. तो वो बताते हैं कि पहले जो आगा शाहिद अली थे वो मैनहट्टन में रहते थे, लेकिन एक दिन उनको सडन ब्लैकआउट हो गया, यानी उनकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया एंड उनको डॉक्टर से पता चला कि उनको ब्रेन ट्यूमर नाम का डिजीज़ है, इसलिए वो ब्रुकलिन आके शिफ्ट हो गए थे कि वहाँ पे उनकी छोटी बहन समीता रहती है, तो उनको लगा कि चलो मैं अपनी बहन के पास में रहता हूँ। फिर और क्या बताते हैं, और अमिताभ घोष हमें ये बताते हैं कि इस तरीके से क्या उनके ट्रीटमेंट स्टार्ट हो गए थे आगा शाहिद अली के। तो अमिताभ घोष बताते कि एक दिन उनके भाई इकबाल के साथ वो उनको हॉस्पिटल पिक करने गए अमिताभ शाहिद अली को, क्योंकि उनकी एक सर्जरी हुई थी। Shahid refused to take the help of a wheelchair, claiming that he is still fit to trust his toes. तो वहाँ वो बताते हैं अमिताभ घोष कि वहाँ हॉस्पिटल में जब जो वहाँ पे हॉस्पिटल का जो वार्ड बॉय आया वो व्हीलचेयर लेकर आया उनकी सर्जरी के बाद उन्हें बिठाने के लिए, तो उन्होंने वार्ड बॉय को हटा दिया कि तुम हटो, मैं अपने टोज पे, अपने पैरों पे ट्रस्ट करता हूँ, विश्वास करता हूँ और मैं चल सकता हूँ अपने पैरों में, मुझे किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं है। Upon seeing him lose his balance, they called the escort back with the wheelchair. Shahid, being full of life, got excited upon knowing that the guy knows Spanish, as he had always wanted to learn the language. लेकिन फिर वो चल तो पाए नहीं क्योंकि अपनी सर्जरी की वजह से बहुत वीक हो गए थे एंड अपने नीज पे जस्ट गिरने ही वाले थे, जो सबने उनको पकड़ के संभाल लिया और व्हीलचेयर पे बिठा दिया। अब इस सर्जरी के बाद वाली सिचुएशन में भी आगा शाहिद अली इतने मज़ेदार इंसान हैं और इतने फुल ऑफ एनर्जी हैं कि उन्होंने वार्ड बॉय से पूछा कि तुम कहाँ से बिलोंग करते हो, तो उसने बोला कि मैं तो इक्वेडर नाम की जगह से बिलोंग करता हूँ। तो वो कहते हैं स्पेनिश, मतलब तुम स्पेन से बिलोंग करते हो, वाह, मुझे भी स्पेन सीखनी थी क्योंकि मुझे गार्शिया लोका नाम के पोएट की पोएट्रीज पढ़नी थी जो कि स्पेनिश में लिखी है। तो इस तरीके से वो उससे बात करते हैं और उनको बताते हैं कि उनको हमेशा से स्पेनिश सीखनी थी सो that वो गार्शिया लोका की पोएट्रीज पढ़ पाएँ। Shahid and the author had a great deal in common. अब शाहिद और ऑथर यानी अमिताभ घोष दोनों के बीच में काफ़ी सारी चीज़ें कॉमन थी, तभी उनकी फ्रेंडशिप बढ़ी। To quote a few, they had common love for Indian dishes like Rogan Josh and shared indifference towards cricket. तो उनको रोगन जोश जो कि कश्मीरी डिश है, नॉनवेज डिश है, ये इन दोनों को बहुत पसंद थी और दोनों को ही क्रिकेट ना पसंद था, अच्छा नहीं लगता था। तो ये सब कॉमन चीज़ें थी दोनों में। Despite knowing where his disease was going to take him, Shahid always surrounded himself with people which according to him gave him no time to be sad. तो शाहिद को पता था कि उसकी डेथ होने वाली है, तो वो अपने आप को डिप्रेस या सैड होने का टाइम ही नहीं देता था। वो हमेशा अपने घर में अपने फ्रेंड्स को, स्टूडेंट्स को, रिलेटिव्स को इनवाइट करता था और कोई ना कोई हमेशा उसके घर में किचन में बढ़िया रोगन जोश, हाक वगैरह, टी चाय सब बना रहे होते थे और उनके घर में मस्ती, म्यूजिक, एंजॉयमेंट चलता रहता था। तो वो कहता है कि मैंने अपने आप को कभी टाइम ही नहीं दिया डिप्रेस होने के लिए और हमेशा अपनी life full of energy and with full of happiness जी है मैंने। There used to be a party in his living room almost daily with a person or two in the kitchen cooking his favorite Rogan Josh while he gave direction amidst यानी कि in the middle of partying. तो वो कहते हैं कि उनके घर में डेली शाम में इवनिंग में पार्टी होती थी जहाँ सब लोग आते थे और किचन में उनका फेवरेट रोगन जोश बनता था। और ऑल्सो जो शाहिद अली हैं उनको कुकिंग का बहुत शौक था, वो बहुत एक्सपर्ट थे कुकिंग में और उनको लगता था कि जो लोग कुकिंग में शॉर्टकट्स यूज़ करते हैं उनके ऊपर उनको दया आती थी कि अरे कुकिंग में कोई कैसे शॉर्टकट्स यूज़ कर सकता है। उनको बहुत अच्छे से पता था कि खाने में क्या डलना है। वो लोगों के साथ बैठ के एंजॉय तो कर रहे होते थे लेकिन वहीं से इंस्ट्रक्शंस भी देते जाते थे किचन में जो भी होता था उसको कि अब दही ऐड करो, अब ये मसाला ऐड करो, अब हींग ऐड करो। तो इस तरीके से वो चाहते थे कि खाना हमेशा परफेक्ट बने। He talked endless about his favorite ghazal singer and her stories of witty replies. तो आगा शाहिद अली कंटिन्यूसली हमेशा किसकी बात करते थे? अपने फेमस गज़ल सिंगर्स की बात करते थे और कैसे वो जो फेमस गज़ल सिंगर थी वो विटी रिप्लाईज देती थी। विटी यानी कि जो हाजिर जवाबी होते हैं और उनके जवाब में बहुत हंसी मजाक होता है। तो ये सब अपनी फेवरेट गज़ल सिंगर्स के बारे में बताते थे और अपनी फेवरेट गज़ल सिंगर से वो जब 13-14 ईयर्स के थे तब एक फ्रेंड के थ्रू मिले भी थे।
The author then talks about how the prevailing situations in Kashmir affected him. अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो ऑथर हैं वो कश्मीर से ही बिलोंग करते हैं और उनको कश्मीर में जितना भी वायलेंस होता है, हिंदू मुस्लिम लड़ाई झगड़ा, इससे उन पर बहुत अफेक्ट पड़ता था। He wrote a lot of poetry about Kashmir and thought that politics and religion should act separately. तो उन्होंने कश्मीर के बारे में बहुत सारा, अपनी ऑलमोस्ट हर पोएट्री में कश्मीर के बारे में ज़रूर मेंशन किया है। और वो समझते थे कि भले मैं कश्मीर के बारे में बहुत ज़्यादा लिख रहा हूँ, पर उनके लिए पॉलिटिक्स और रिलीजन हमेशा से सेपरेट था, अलग था। वो कभी भी जाति में पॉलिटिक्स, जातिवाद में पॉलिटिक्स को कभी भी मर्ज नहीं करना चाहते थे। He felt that people must stay united despite religion. तो उनको लगता था कि जितने भी लोग हैं, चाहे उनका कोई सा भी रिलीजन हो, चाहे हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे क्रिश्चियन हो, कोई सा भी रिलीजन हो, सब अपने रिलीजन को हटा के यूनाइटेड यानी एकता में रहें। He gave the credit of this way of thinking to his upbringing. और इस अपनी इस सोच का जितना भी क्रेडिट है वो अपनी अपब्रिंगिंग को यानी अपने पेरेंट्स को देते हैं, क्योंकि बचपन में उनकी इच्छा थी कि अपने घर में वो एक हिंदू टेम्पल बनाए, जिसके लिए उनके पेरेंट्स ने उन्हें बिल्कुल मना नहीं किया और उनको घर में एक मंदिर बनवा कर दिया। The author mentions how he wished to be in Kashmir while taking his last breath but could not due to logistical issues. Last में जो हमारे जो आगा शाहिद अली हैं, उनकी इच्छा थी कि वो अपनी लास्ट ब्रेथ, अपनी आखिरी सांस कश्मीर में ले और वहीं पर ही उनके डेथों पर लॉजिस्टिकल रीजंस, कुछ प्लानिंग की वजह से कुछ वो जा नहीं पाया, ऐसा नहीं हुआ और नॉर्थहैम्पटन में ही उनको बरी किया गया। He took his last breath in sleep. और उनकी डेथ कब हुई? जब वो नींद में थे, रात में सो रहे थे, रात में 2 बजे ही 8 दिसंबर को उनकी डेथ हुई, सोते सोते ही उनकी डेथ हो गई। The author is left thinking how a bond of such short duration can leave such a lasting impact. जो हमारे ऑथर हैं अमिताभ घोष, वो आगा शाहिद अली की डेथ के बाद ये सोचते हैं कि हमारी फ्रेंडशिप कितनी छोटे समय की थी और पर कितना इम्पैक्ट कर गई उनके ऊपर, यानी कितना असर डाल के गई आगा शाहिद अली की friendship. So this was all about our summary and now let's begin with our important question and answers. So our first question is, what impressions of Shahid do you gather from the piece? Shahid के बारे में क्या इंप्रेशन, क्या सारी चीज़ें आपने गैदर की, इकट्ठा करी, उसके बारे में क्या आपको पता चलता है इस पीस में से, यानी कि इस चैप्टर में से, इस मेमोयर में से। तो Shahid was a man full of life and spirit. Shahid एक ऐसा मैन था जो full of life, full of energy था। क्यों? क्योंकि एक इंसान जिसको पता चल जाए कि मेरी डेथ होने वाली है, मैं कुछ टाइम के लिए जिंदा हूँ, तो वो तो सैड इतना हो जाए, इतना डिप्रेस हो जाए कि डिप्रेशन में ही मर जाए। लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, उसने अपनी लाइफ को हैपनिंग बनाए रखा ताकि कोई भी बुरी, और उसने अपने आप को दुखी होने का टाइम ही नहीं दिया, अपने फ्रेंड्स के साथ हमेशा एंजॉय किया।
An excellent poet, वो एक एक्सेलेंट पोएट थे। He wrote amazing pieces और अमेजिंग पोएम्स लिखी उन्होंने। He was known for his hospitality and everyone loved going to his parties. तो वो अपनी हॉस्पिटैलिटी के लिए बहुत जाना जाता था कि जब लोग घर पे आए तो उसको लोगों को खिलाना बहुत अच्छा लगता था, लोगों के साथ बात करना, उनको अटेंड करना, उनको welcome करना अपने घर पे बहुत अच्छा लगता था। इसलिए सारे लोग उनके घर पे शाम में रोज़ पार्टी करने ज़रूर जाते थे। He was very fond of the company of others. वो बहुत सोशल था, उसको लोगों के कंपनी में रहना बहुत अच्छा लगता था। He had the ability to change the dull and ordinary into bright and remarkable. कोई भी सिचुएशन अगर बहुत डल है, बहुत बोरिंग है, उसमें ये मैजिकल पावर थी शायद में जैसे कि वो सब कुछ चेंज करके बहुत एनर्जेटिक और बहुत मस्ती वाला सिचुएशन बना दे। An excellent scholar as he was, वो एक एक्सेलेंट स्कॉलर यानी स्टूडेंट रह चुके हैं। He was no less good and a teacher, और वो बहुत शानदार टीचर भी रह चुके हैं। He was also very fond of cooking, उनको कुकिंग का बहुत शौक था, उनकी कुकिंग उनकी क्या था, पैशन था उनके लिए, उनकी हॉबी थी। A few instances imply that he was a man with good sense of humour. और बहुत सारी चैप्टर में हमने चीज़ें ऐसी भी पढ़ी है जिससे ये पता चलता है कि उनके पास गुड सेंस ऑफ ह्यूमर भी है, यानी कि हंसी मजाक, जोक्स बहुत अच्छे क्रैक करते हैं। He was sensitive towards the political environment. वो पॉलिटिकल एनवायरनमेंट की तरफ बहुत सेंसिटिव थे, यानी उनको पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होने का कोई शौक नहीं था। He was deeply connected to his roots and thus wanted to take his last few breaths in Kashmir. वो अपनी रूट्स से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड, यानी जड़ों से, जहाँ पे वो पैदा हुए हैं, जहाँ पे उनका बचपन बीता है कश्मीर में, वहाँ से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड थे और वो चाहते थे कि अपनी लास्ट ब्रेथ, अपनी आखिरी सांस भी वो कश्मीर में लें, बट अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं हो पाया। Let's begin with our second question. How do Shahid and the writer react to the knowledge that Shahid is going to die? अब शाहिद और राइटर अमिताभ घोष की फ़ोन पे बात हुई और फ़ोन पे अमिताभ घोष को पता चला कि शाहिद की डेथ होने वाली है। जब शाहिद ने उन्हें बताया तो कैसे राइटर ने इस चीज़ पर रिएक्ट किया, क्या उनका रिएक्शन था जब उन्हें नॉलेज हुआ, जब उन्हें पता चला कि शाहिद अली की कुछ टाइम में डेथ होने वाली है। The fact that Shahid's malignant tumor was going to consume him affected both of them quite differently. अब जब खुद शाहिद अली को पता चला कि मेरी डेथ होने वाली है तो उनके रिएक्शंस कुछ अलग थे, और अमिताभ घोष को जब शाहिद के थ्रू पता चला कि शायद कुछ टाइम में डेथ हो जाएगी शाहिद की, तो उनके रिएक्शंस अलग थे। तो दोनों के reactions were different. Shahid was content and calm upon hearing it. अब शाहिद जिनको खुद के बारे में पता चला कि मेरी डेथ होने वाली है, वो ये सुनने के बाद बहुत काम थे, बहुत कंटेंट थे, बहुत सेटिस्फाइड थे कि ठीक है, घाट ऑफ the world आ गया, यानी कि मेरा जो मेरा बैंक है, बैंक यानी कि बैंक ऑफ the river, जो मेरा घाट है वो आ गया है, यानी नदी का जो घाट है, अब मेरे लाइफ का जो एंड है वो आ गया। उन्होंने इसको एक्सेप्ट किया।
The fact that his disease was taking him totally did not keep him away from living life. It was a celebration. ये फैक्ट था कि उनकी डेथ होने वाली है, तो इस चीज़ ने उनको अपनी ज़िंदगी को एक सेलिब्रेशन जैसे जीने में रोका नहीं। इनफैक्ट उन्होंने तो अपनी लाइफ फुल ऑफ एनर्जी जी, ना कि डिप्रेस होकर अपने आप को परेशान किया। He was full of life and was joyful. बहुत खुश रहते थे हमेशा, ये बात पता होने के बाद भी। He wanted Amitav to write about him after he died, और वो चाहते थे कि अमिताभ उनकी डेथ के बाद उनके बारे में कुछ लिखें। Whereas on the other hand, the author tried to delay the acknowledgement of the fact that their dear friend's end was near. On the other hand, जब जैसे ही उन्हें पता चला कि उनके फ्रेंड शाहिद की डेथ होने वाली, तो उनको एक्सेप्ट ही नहीं हो रहा था, उनको ये बिलीव ही नहीं हो रहा था, और वो शुरू में तो रेजिस्ट कर रहे थे, मना कर रहे थे कि मैं तुम्हारे बारे में नहीं लिख पाऊंगा, क्योंकि वो ये एक्सेप्ट कैसे करे कि हाँ ठीक है, वो अपने फ्रेंड के बारे में कैसे एक्सेप्ट करें कि ठीक है तुम्हारी डेथ के बाद मैं लिखूंगा। उनसे ये चीज़ एक्सेप्ट ही नहीं हो रही थी कि उनका फ्रेंड की डेथ होने वाली है। Nor did he accept to write about him at first because of the lack of ability to respond in such a situation. तो उन्हें समझ ही नहीं आ रहा था कि इस सिचुएशन में वो शाहिद अली से कैसे रिस्पॉन्ड करें, कैसे बोलें कि ठीक है हाँ मैं तुम्हारे बारे में तुम्हारी डेथ के बाद लिखूंगा। Shahid knew Amitav would try making all excuses to keep himself away from writing after something tragic and thus he puts them all away while he was alive. तो शाहिद को पता था कि अमिताभ उनका बहुत अच्छा दोस्त है और वो कुछ ना कुछ एक्सक्यूजेस देगा उसको उसके बारे में ना लिखने के लिए उसकी डेथ के बाद। लेकिन शाहिद ने एक ही कमांड दिया, एक ही ऑर्डर किया कि नहीं Amitav, you must write about me after my death. और at the end as usual friend ने बोला तो अमिताभ के पास कोई चॉइस नहीं थी और उसको लिखना ही पड़ा था। तो इससे हमें ये पता चलता है कि जो शाहिद अली थे वो बहुत स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर थे। डेथ के बारे में पता चलने के बाद भी उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा, वो काम रहे। इनफैक्ट अब जिंदा दिल इंसान की तरह, full of joy, cheerful person की तरह उन्होंने अपनी लाइफ जी बिना किसी दुख के, अपने हमेशा लोगों के साथ खुश रहा, हमेशा हंसता खेलता रहा। तो हमें भी इस लाइफ में ऐसे ही होना चाहिए, क्योंकि ghat of the only world तो सबका ही आना है ऑब्वियसली, अभी नहीं कभी ना कभी तो जब भी आए खुश रहो, मस्त रहो, अपनी लाइफ एंजॉय करते रहो। So children, with this we come to an end of the summary of this chapter. I hope आपको summary and question and answer समझ आए होंगे अच्छे से, एंड आपको टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, क्योंकि magnet brains बिल्कुल आपके लिए यहाँ पर है, आपकी सेवा में हमेशा हाजिर है, क्योंकि Magnet Brains free of cost education online video lectures आपके घर तक लेकर आ रहे हैं और आगे के कई चैप्टर्स जो इस बुक के हैं आप तक लेकर आएंगे। सो तब तक लिए bye bye and take care.